Hello everyone, myself Pramod Dhaka, team physics CLC Sikar. तो डियर, इस सेशन में हम डिस्कस करने जा रहे हैं हमारे डीसीएम का, JEE का एमटीएस मेजर टेस्ट जो सेवंथ का JEE मेन का फिजिक्स का पोर्शन है उसको डिस्कस कर रहे हैं। सो चलिए let's start with the discussion. Question number one से बात करें कि a TV tower has a height of 150 metre. एक टीवी टावर की 150 मीटर की हाइट है और average population density we have to calculate tower के अराउंड में है और पॉपुलेशन जो है टावर जो कवर कर रहा है वो 50 लाख की पॉपुलेशन कवर कर रहा है। तो चलिए बेसिक सा इसके लिए पहले एक प्रिंसिपल अपन डिस्कस कर लेते हैं कि भाई किन कंडीशंस में टावर के बेस आसपास सर्कुलेशन किस टाइप से होता है। यदि टावर की हाइट एच होती है तो टावर से ये जो पॉपुलेशन कवर होगी, यदि मैं इस पार्ट की बात करूं, ये जो डिस्टेंस है टावर से, ये डिस्टेंस अपने पास आती है under root two R H. Communication का इक्वेशन है और हमें ये कैलकुलेट करना है कि इसके आसपास वो पॉपुलेशन डेंसिटी जो है ना बेटा वो कितनी है। तो हमने टावर की हाइट जो है उसके बेसिस पर उसके पास में कितनी डिस्टेंस कवर होती है वो कैलकुलेट कर लिया। तो मैंने कहा कितना एरिया कवर हुआ, तो बोले जी pi D square area cover हुआ। यदि पॉपुलेशन डेंसिटी रो है that will be equal to the total population covered by the tower during transmission and that is 50 lakhs. ये अपन ने कहा भी 500, 5000, 50,000, 5 lakh, 50 lakh. We can write it like 5 into 10 की पावर 1 2 3 4 5 6। हमें यहां से रो कैलकुलेट करना है तो पाई डी स्क्वायर से डिवाइड कर दें एंड डी स्क्वायर की वैल्यू जो है that is 2 R H. Radius of earth जो है that is given the question 6.4 into 10 की पावर 6। तो वैल्यू यदि अपन पुट करेंगे बेटा इसकी, then rho comes as 5 into 10 की पावर 6 डिवाइडेड बाय पाई के प्लेस पर 3.14 पुट कर दें, ये वाला डाटा 2, रेडियस आ गई 6.4 इंटू 10 की पावर 6 इंटू में height of tower that is 150। अब इस बेसिस पर यदि मैं बात करूं तो ये जो डाटा इसमें इसकी वैल्यू सोल्व करने पर ये डाटा लमसम में इसके आसपास आता है, मतलब 828.6 किलो पर किलोमीटर स्क्वायर में जो पॉपुलेशन डेंसिटी है वो टावर के आसपास होगी। So according to this second one is the correct answer. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। सेकंड वाला जो क्वेश्चन है बेटा that is a question of PN junction. इसमें बोला गया है कि एक पीएन जंक्शन के आसपास डेंसिटी और डिस्टेंस के बीच चार्ज डेंसिटी, डेंसिटी जो है चार्ज डेंसिटी रो और डिस्टेंस आर के बीच पीएन जंक्शन के पास ग्राफ जो होता है वो किस टाइप का होता है। तो हमें ये पता है कि पीएन जंक्शन वाला जो पीएन जंक्शन के पास वाला जो एरिया है, इधर पी इधर एन, इस वाले रीजन में एन वाले रीजन में पॉजिटिव चार्ज और पी वाले रीजन में नेगेटिव चार्ज रहता है। ठीक बात। अब देखो यहां से यदि आप बात करोगे ना तो ग्राफ में ज्यादा कंफ्यूज होने वाला सा ग्राफ नहीं रखा गया है, एग्जैक्ट हमने फंक्शन नहीं बनाया इसका, पर ठीक है लमसम में यदि अपन बात करें then we can say that first one is the correct answer. बोलो ठीक बात। चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो अपने पास है क्वेश्चन नंबर थ्री, वो है कि the potential of an atom is given by V is equals to V naught log r by r naught, where r naught is a constant and r is the radius of the orbit. Okay, assuming Bohr's model to be applicable, which variation of Rn with n is possible? Rn का मतलब nth orbit की जो रेडियस है उसका n के साथ कौन सा वेरिएशन होगा? हमने कहा देखो सर इस वाले केस में पोटेंशियल गिवन है तो फोर्स जो होगा that will be proportional to del V by del R. तो ये जैसे ही अपन डिफरेंशिएट करेंगे, यदि इसको v के r के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करते हैं, that value comes as V naught log r by r naught. We can write it like log r minus log r naught, and we have to differentiate it d by dr. Log r का differentiation 1 upon n r and log r naught का differentiation 0, so that value comes as V naught by r. So the force is proportional to V naught by r. और हमने कहा कि फोर्स जो है वो प्रोपोर्शनल होता है किसके, mv square divided by r के। यहां से देखा गया तो r से तो r सही हो गया, मतलब v square जो है वो कुछ कांस्टेंट ले लूं मैं कि v naught divided by m, मतलब वेलोसिटी जो आ रही है मेरे पास that is under root में k v naught divided by m। यहां से यदि मैं आगे बात करूं तो mvr जो होता है ना, देखो बोर्स मॉडल में mvr जो होता है वो nh upon two pi के इक्वल होता है। हमने बोला है क्वेश्चन में कि बोर्स मॉडल को अपने को अप्लीकेबल मानना है, वैलिड मानना है। तो यहां से देखो v जो है वो n पर डिपेंड नहीं कर रहा, इसका मतलब r जो है वो n पर डिपेंड कर रहा है और वो भी बिल्कुल डायरेक्टली r n के प्रोपोर्शनल होगा। So according to this first one is the correct answer. चलिए सर आगे बढ़ाते हैं बात को, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर फोर। देखो डियर क्वेश्चन नंबर फोर में क्या कहा जा रहा है कि दो मैग्नेट है ए और B and they are geometrically similar but the magnetic moment of A is twice that of B. A का मैग्नेटिक मोमेंट बी के मैग्नेटिक मोमेंट का ट्वाइस है। If T1 and T2 be the time periods of the oscillations when their poles and unlike poles are kept together, okay, respectively, then T1 and T, T, T1 by T2 will be, मतलब जब उनके पोल्स को और अनलाइक पोल्स को, लाइक पोल्स और अनलाइक पोल्स, यहाँ का जो एक डाटा है वो मिसिंग है, आपके पेपर में है वो printed, like poles and unlike poles. तो जब लाइक पोल्स साथ में है तो टाइम पीरियड T1 है, अनलाइक पोल्स साथ में है, है तो टाइम पीरियड T2 है। हमें T1 by T2 का रेशियो बताना है। तो हमें पता है कि एक बार मैग्नेट के लिए टाइम पीरियड का जो फॉर्मूला होता है वो two pi under root I upon M B होता है। मोमेंट ऑफ इनर्शिया में चेंज नहीं होना, मैग्नेटिक मोमेंट में चेंज होना है। जब दोनों साथ होंगे तो m1 प्लस m2 और जब दोनों अपोजिट में होंगे तो m1 माइनस m2। तो पहले केस के लिए m1 की वैल्यू थ्री एम और दूसरे केस के लिए m2 की वैल्यू m।
तो T1 by T2 that is under root of M2 divided by M1 and that value is under root of M divided by 3m। तो M तो सही हो गया, ये वाला डाटा मेरे पास आ गया 1 by root three. तो time period T1 by T2 that value comes as 1 by root three. So according to this third one is the correct answer. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की यदि मैं बात करूं, the next one is question number 5। चलिए सर क्वेश्चन नंबर 5 की बात करें। 5 में बोला गया है for maximum power from battery the internal resistance of battery is. Battery से मैक्सिमम पावर मिले तो इसके लिए बैटरी का इंटरनल रेजिस्टेंस कितना है? तो बैटरी से मैक्सिमम पावर मिलने के लिए एक्सटर्नल रेजिस्टेंस और इंटरनल रेजिस्टेंस दोनों इक्वल होने चाहिए। तो सर्किट में, एक्सटर्नल सर्किट में यदि मैं रेजिस्टेंस की बात करूं, देखो ये दोनों रेजिस्टेंसेस सीरीज में 2R, ये दोनों भी सीरीज में है 2R और ये दोनों भी सीरीज में है 2R। फिर ये 2R इसके साथ पैरेलल में है, ये 2R इसके साथ पैरेलल में है और ये 2R इसके साथ parallel, that is 2R by three. तो सिचुएशन जो बन रही है ऊपर की साइड में that is 2R by three. फिर नीचे की साइड में बात करें तो 2R by three के दो resistances, 2R by three and 2R by three, ये दोनों रेजिस्टेंसेस सीरीज में है। अब ये 2R by three, ये 2R by three, तो 4R by three, ऊपर वाला डाटा 2R by six है, तो we can write it like four R by two R by three है तो 4R by six लिख दें, और ये वाला डाटा मेरे पास आ गया 4R by three. यदि मैं इनका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कैलकुलेट करूंगा that resistance comes as 4R by nine. तो 4R by nine के अकॉर्डिंग बात करें तो बैटरी का इंटरनल रेजिस्टेंस यदि 4R by nine के इक्वल होगा, in that case power delivered by the battery will be maximum. So according to this second one is the correct answer. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। Next one is question number six. Six में ये बोला गया है कि दो स्ट्रिंग्स है ए और बी, अनइक्वल लेंथ की, इक्वल लेंथ की है और अनइक्वल लीनियर मास डेंसिटी है, दोनों को साथ में टाइट किया गया है with a knot and stretched between दो सपोर्ट्स के बीच में उसको स्ट्रेच किया गया है। Particular frequency happens to produce standing waves on each part with node at knot as shown. If linear mass density of two strings A and B are mu1 and mu2 respectively, कि लीनियर मास डेंसिटी जो है वो mu1 and mu2 है, तो मेरे को ये बतलाना है कि mu1 mu2 में किस टाइप का रिलेशन एग्जिस्ट कर सकता है। हमने कहा साहब देखो ऐसा है, दोनों स्ट्रिंग्स के बेसिस पर बात करें ना तो पहले वाली स्ट्रिंग में तीन स्टैंडिंग वेव बन रही है और दूसरे वाली स्ट्रिंग में एक स्टैंडिंग वेव बन रही है। This one is string A, this one is string 2। तो हमने कहा जी ये जो डाटा है ये एक्चुअली में 3 लैम्डा 1 बाई 2 के इक्वल है, then L comes as 3 lambda 1 divided by 2, और यही लेंथ L है but here this data is lambda 2 divided by 2। तो अपने पास यहां से lambda 1 upon lambda 2 that value comes as 1 upon 3। अब लैम्डा जो होता है ना अपने पास एक फॉर्मूला होता है बेटा, V is equals to F lambda, तो लैम्डा की वैल्यू जो होगी वो V by F हो जाएगी, मतलब लैम्डा प्रोपोर्शनल V, frequency तो सेम है ना, that is V1 by V2। और स्ट्रिंग के केस में this is root T by mu, so this data is under root mu two divided by mu one. जैसे ही स्क्वायर करोगे आप, this data comes as one by nine is equals to mu two by mu one. अब देखो यहाँ से बिल्कुल क्लियर है कि म्यू वन की वैल्यू जो होगी that will be greater than mu two, तो थर्ड ऑप्शन जो होगा that will be the correct answer. चलिए सर आगे बढ़ाते हैं बात को। नेक्स्ट यदि मैं बात करूं फाइव के बाद, सॉरी ये सिक्स क्वेश्चन था अपना, सिक्स के बाद this one is seventh one. चलिए सेवंथ वन में क्या बोला गया कि figure shows the variation of magnetic field inside and outside two cylindrical wires P and Q carrying currents that are uniformly distributed across the cross section of wires if current density of the wires are JP and JQ। मतलब वायर्स की करंट डेंसिटी जो है वो JP और JQ है, तो मेरे को JP और JQ में रिलेशन बताना है। मैंने कहा देखो वायर P जो है ना एक्चुअली में सेम डिस्टेंस के लिए वायर P का मैग्नेटिक फील्ड ज्यादा है, वायर Q का कम है, बस छोटा सा डिफरेंस है ऐसा कुछ, ये वायर ऐसे जा रहा है और इसमें ऐसे हो गया, तो P का मैग्नेटिक फील्ड ज्यादा है, Q का मैग्नेटिक फील्ड कम है। अब मैग्नेटिक फील्ड जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किस चीज के, डिस्टेंस सेम ले रहे, तो मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला जो होता है इनसाइड में, यदि आप डायरेक्टली कैलकुलेट करना चाहो B into two pi R is to mu naught into में करंट डेंसिटी इंटू में पाई आर स्क्वायर, तो B की वैल्यू जो आ रही है that value coming as mu naught J R divided by two, मतलब वो प्रोपोर्शनल एक तो डिस्टेंस के डिस्टेंस सेम है तो प्रोपोर्शनल है किसके, करंट डेंसिटी के, जिसकी करंट डेंसिटी ज्यादा उसके लिए मैग्नेटिक फील्ड भी ज्यादा, तो करंट डेंसिटी किसकी ज्यादा है, P की करंट डेंसिटी Q से ज्यादा है, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड P का Q से ज्यादा है। चलिए सर आगे बढ़ाते हैं बात को। नेक्स्ट यदि मैं बात करूं सेवंथ के बाद अगला क्वेश्चन अपने पास है क्वेश्चन नंबर एट। देखिए क्वेश्चन नंबर एट में क्या कहा गया है कि इस एलआर सर्किट का टाइम कांस्टेंट बतलाना है। तो किसी भी एलआर सर्किट या आरसी सर्किट का टाइम कांस्टेंट बतलाना होता है तो हम आइडियल बैटरी को शॉर्ट सर्किट करते हैं, अदरवाइज किसी बैटरी का इंटरनल रेजिस्टेंस होता है तो उस इंटरनल रेजिस्टेंस को इंटरनल रेजिस्टेंस को रखते हैं, बैटरी को हटा देते हैं। एल के टर्मिनल्स पर या फिर आरसी सर्किट होता है तो सी के टर्मिनल्स पर टाइम कांस्टेंट कैलकुलेट करते हैं। हमने कहा जी देखो ऐसा है, मुझे पॉइंट वन और पॉइंट टू के बीच इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कैलकुलेट करना है। Let suppose this one is three, this one is three, this one is three, this one is one, this one is one. तो वन और थ्री के बीच एक रेजिस्टेंस है टू are का, बैटरी तो हटाई देंगे, तो एक रेजिस्टेंस वन और थ्री के बीच हो गया टू are का, वन थ्री। एक रेजिस्टेंस टू और थ्री के बीच हो गया टू थ्री।
एक रेजिस्टेंस 3 और 1 के बीच हो गया, 1 3, this one is 2R, this one is 2R, तो 2R 2R equivalent कितना बेटा R, 2R 2R equivalent अपने पास आया R और R और R, तो इक्विवेलेंट कितना आ गया 2R। तो टाइम कांस्टेंट जो होता है वो L बाई R equivalent होता है, तो इसका R equivalent 2R है, तो according to that third one is the correct answer. बात ठीक। चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। एट्थ के बाद the next one is question number 9। देखो क्वेश्चन नंबर 9 में क्या बोला जा रहा है कि radius of curvature of a concave spherical surface separating air glass medium is capital R. A point object is placed on the principal axis of the glass. Okay, कि ये ग्लास है, ये एयर है और इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.5 है, ये रेडियस जो है वो कैपिटल आर रेडियस का पार्ट है, ये इसको सेपरेट कर रहा है एयर और ग्लास को। Distance of the object for the image to be real seen by observer in air, कि एक ऑब्जर्वर जो कि एयर में प्रेजेंट है वो रियल इमेज देखता है, तो पी की डिस्टेंस कितनी, पी से ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस कितनी होनी चाहिए, हमें इस पे बात करनी है। चलिए सर, तो मैंने कहा देखो ऐसा है, इस सिचुएशन में this one is medium 1 and this one is medium 2, तो mu two by mu one minus mu one by mu two minus u is equals to mu two minus mu one divided by the radius that is minus r. ये डाटा 1 बाई 2 माइनस के साथ आएगा तो this will be 1 by two r. ये माइनस के साथ इधर लेके प्लस के साथ, तो 1 by u v is equals to 1 by two r minus में 3 by two u. And if image is real then v is positive, that means this data is greater than 0. If this data is greater than 0 then 1 by 2r that is greater than 3 by 2 u. देखो 2 तो सही हो गया and u is greater than what 3r. So that is given the fourth option. So according to this fourth one is the correct answer. चलिए सर आगे बढ़ाते हैं बात को। नाइन्थ के बाद the next one is question number 10. Question number 10 में बोला जा रहा है कि एक parent radioactive nuclei capital A decay constant dA converts into a radioactive nuclei capital B to decay constant dB. Initially number of atom of B is zero. कि इनिशियली B के जो नंबर ऑफ एटम्स है वो जीरो है। किसी भी टाइम पर Na और Nb जो है वो नंबर ऑफ न्यूक्लियाई है A और B के, तो maximum value of, uh, maximum value of Nb is, Nb की मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी? हमने कहा सर देखो ऐसा है कि किसी भी टाइम पर यदि, uh, number of nuclei of B maximum होता है, मतलब, uh, A जो है इसका डीके कांस्टेंट डीए है, B जो है B इसका डीके कांस्टेंट डीबी है, B में कन्वर्ट हो रहा है, B आगे जा रहा है, ये डीए से जा रहा है, ये डीबी से जा रहा है। किसी पर्टिकुलर इंस्टेंट पर इसके नंबर ऑफ न्यूक्लियाई एनए बोलकर इसके नंबर ऑफ न्यूक्लियाई एनबी बोले गए, और ये कहा गया कि बी के नंबर ऑफ न्यूक्लियाई मैक्सिमम किस टाइम पर होंगे। तो शुरू में ए है नहीं, ठीक है, बी है नहीं है, सॉरी, तो बी जो है वो प्रोड्यूस होता जा रहा है ए से। Number of B, number of molecules of B are increasing with time और ए के डिक्रीज हो रहे हैं, तो बी के प्रोडक्शन की जो रेट होगी धीरे धीरे डिक्रीज होगी, और ए के, ए के डीके होने की रेट डिक्रीज होगी तो बी के प्रोडक्शन की रेट भी डिक्रीज होगी, पर बी के नंबर ऑफ न्यूक्लियाई इंक्रीज हो रहे हैं तो बी के डीके होने की रेट बढ़ेगी।
जब maximum number of nuclei B के होंगे, क्योंकि उस इंस्टेंट के बाद बी ज्यादा डीके हो रहा होगा। ए के बेसिस पे नहीं, बी के बेसिस पे सोचो कि बी के नंबर ऑफ न्यूक्लियाई मैक्सिमम कब होंगे। जिस टाइम पर बी के नंबर ऑफ न्यूक्लियाई मैक्सिमम होंगे उसके बाद उसके नंबर ऑफ न्यूक्लियाई घटेंगे। किस वजह से घटेंगे? डीके की वजह से। बोलो हाँ या ना? बोले सही बात है। इसका मतलब प्रोडक्शन रेट और डीके रेट, जिस इंस्टेंट पर शुरू में प्रोडक्शन रेट ज्यादा है, डीके रेट कम है, तो शुरू में बी के नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स जो है वो इंक्रीज हो रहे हैं, लेकिन बाद में डीके रेट कम है, डीके रेट ज्यादा है, प्रोडक्शन रेट कम है, इसका मतलब नंबर ऑफ न्यूक्लियाई घटेंगे। तो मैक्सिमम नंबर ऑफ न्यूक्लियाई कब होंगे? जब प्रोडक्शन रेट और डीके रेट जो होगी दैट इज सेम। तो according to this number of nuclei of B and A will be in this relation. So according to this first one is the correct answer. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 के बाद the next one is question number 11। देखिए 11 में क्या कहा जा रहा है कि एक कैपेसिटर है made of two concentric sphericals A and B of radii A and B respectively, where A less than B, internal cell जो है उसकी रेडियस स्मॉल ए है, एक्सटर्नल सेल की रेडियस स्मॉल बी है। एक्सटर्नल सेल जो है कैपिटल बी, अपन ने उसको ग्राउंडेड कर दिया है। ओके, ग्राउंडेड किया है तो अपन ये बोलेंगे कि भाई साहब उसका पोटेंशियल जो है वो जीरो हो जाएगा। इनर सेल की जो रेडियस है आर लेस देन ए, उसको अपन ने uniform positive charge density rho से रो से फुलफिल किया है। मेरे को इलेक्ट्रिक फील्ड का डिस्टेंस के साथ, सेंटर से डिस्टेंस के साथ वेरिएशन बतलाना है। मैंने कहा साहब ठीक है, देखो पहले सिचुएशन को समझते हैं कि सिचुएशन क्या है। एक सेल ये, फिर एक ये, इसमें पॉजिटिव चार्ज फील्ड है, ये ग्राउंडेड है। तो मैंने कहा इस पे चार्ज कितना आ जाएगा? बोले जी इस पे चार्ज माइनस क्यू आ जाएगा यदि इस पे टोटल प्लस क्यू है तो। तो आउटसाइड में कोई इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं होगा, बहुत बढ़िया। इनसाइड में इलेक्ट्रिक फील्ड इसकी वजह से नहीं होगा, केवल इसकी वजह से होगा, इसके बीच में तो K Q by R square वाला डाटा वेरी करेगा। और इसके इनसाइड में यदि ये यूनिफॉर्मली चार्ज डेंसिटी है, यूनिफॉर्म चार्ज डेंसिटी है, तो यूनिफॉर्म चार्ज डेंसिटी के केस में डाटा जो होता है वो K Q R upon capital R cube. कब तक? जब when small r is in between 0 to a and where r is greater than a, then this is kq by r square, and when r is greater than b then the electric field is zero. तो पहले इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी लीनियरली इंक्रीज करेगी, उसके बाद डिक्रीज करेगी, यहां पे जाके रुक जाएगी, इसके बाद इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी जीरो हो जाएगी। So this will be the correct answer. So second option जो है that is the correct answer. चलिए सर आगे बढ़ाते हैं बात को, नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें अगला क्वेश्चन जो है that is question number 12। 12 में बोला गया कि एक होलो सर्कुलर हॉरिजॉन्टल ट्यूब है, रेडियस कैपिटल आर है and negligible inter diameter is filled on a horizontal surface. Ball A of mass small m is given a velocity. मतलब ये सारे सरफेस जो है उस होलो हॉरिजॉन्टल होलो सर्कुलर ट्यूब है, उसमें दो बॉल्स हैं ए और एक बॉल यहाँ है ए और एक बॉल यहाँ है बी। इसको अपन ने we note velocity they the. It collides with ball B of mass 2m। Collision is perfectly elastic की कोलिजन जो है वो आपकी परफेक्टली इलास्टिक है। सेंटर जो है उसको ओरिजिन लिया गया कोऑर्डिनेट सिस्टम का, कोऑर्डिनेट बतलाना है नेक्स्ट कोलिजन का क्या होगा। मैंने कहा भाई साहब देखो ऐसा है कि एक पार्टिकल यहां से चला है, ये इसके साथ आकर कोलाइड होता है, तो m मास का पार्टिकल 2m मास के पार्टिकल के साथ कोलाइड कर रहा है, किस वेलोसिटी से? We note velocity से। आफ्टर कोलिजन मैंने कहा मान लो 2m के पास वेलोसिटी चली जाती है v2 और m के पास वेलोसिटी है v1, तो सबसे पहली चीज लीनियर मोमेंटम कंजर्वेशन अप्लाई करेंगे, m v1 plus 2m v2, ये कैंसिल आउट हो गया, v note की value v1 plus 2 v2 आ गई, पहला डाटा तो ये। दूसरा coefficient of restitution elastic collision के बेसिस पर v2 minus v1 upon v naught minus में जीरो, तो v2 minus v1 का डाटा जो आया वो v naught के इक्वल आ गया। This one is equation number 1 and this one is equation number 2, दोनों को ऐड कर दे 2 v naught 3 v2, तो v2 की वैल्यू आ गई 2 v naught by 3। Data put करके v1 की वैल्यू निकालोगे तो v1 की वैल्यू आ जाएगी माइनस में v naught by 3, मतलब ये पार्टिकल v naught by 3 से रिटर्न होगा, ये 2 v naught by 3 से जाएगा। अब सुनो, 2m की वेलोसिटी डबल है, स्मॉल m की वेलोसिटी हाफ है, that means distance travelled बोल दो चाहे एंगल ट्रेवल्ड बोल दो, 2m का डबल होगा b वाले पार्टिकल का। अब b वाले पार्टिकल की डिस्टेंस ट्रेवल्ड डबल होगी, that means b वाला जो पार्टिकल है यहां से चलेगा वो चलेगा 240 डिग्री और ये वाला पार्टिकल चलेगा 120 डिग्री, मतलब यहां कोलाइड होंगे ये, और ये वाला एंगल 30 डिग्री का होगा। रेडियस are है बेटा, रेडियस are है तो ये डिस्टेंस कितनी हुई root three R by two, और ये डिस्टेंस कितनी हुई आर बाई टू, तो उसके कोलिजन के जो कोऑर्डिनेट्स होंगे that coordinates will be root three r by two comma minus r by two. This is the coordinates of next collision. ठीक बात है, चलिए सर आगे बढ़ाते हैं बात को। नेक्स्ट यदि मैं बात करूं 12 के बाद the next one is question number 13। देखो 13 में बोला जा रहा है कि एक आइडियल मोनोएटॉमिक गैस है और इसको किसी साइक्लिक प्रोसेस से लेकर जाते हैं। पहले एक लीनियर एक्सपेंशन होता है, फिर एडियाबैटिक कंप्रेशन होता है, ओरिजिनल स्टेट तक आती है। सुनो बात को, लीनियर एक्सपेंशन हुआ, वर्क डन पॉजिटिव है तो एनर्जी ऑब्वियसली दी गई है।
एनर्जी यदि सिस्टम को दी गई है, और ऑब्वियसली दी जाएगी क्योंकि वर्क डन पॉजिटिव आ रहा है, ऐसे सोचो साइक्लिक प्रोसेस है, क्लॉकवाइज वर्क डन पॉजिटिव है तो क्यू गिवन होगा ही होगा। लेकिन इस वाले केस में, इस वाले केस में एनर्जी का कोई रोल नहीं है, इस वाले केस में एनर्जी का कोई रोल नहीं, और वर्क डन जो है वो क्यू के इक्वल नहीं आ रहा है, मतलब टोटल वर्क डन जो है वो मतलब इस साइकिल के वर्क डन के इक्वल नहीं है। दैट मींस ये जो लीनियर एक्सपेंशन वाला साइकिल है, लीनियर एक्सपेंशन वाला, इसमें कुछ एनर्जी सिस्टम में एंटर भी की है पहले, फिर इसमें से कुछ एनर्जी सिस्टम से एग्जिट भी की है। अब वो किस बेसिस पर हुआ, यदि मैं इस पीवी ग्राफ के बारे में बात करूं, मतलब पी वर्सेस वी, तो ग्राफ बना, स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन निकालूं तो P minus sixteen is equal to, इधर अपन लिखेंगे V minus four, this data will be one minus sixteen upon thirty two minus में फोर, यही लिखना है, ठीक बात है। तो यहां से P की वैल्यू जो आ रही है that is sixteen, this is fifteen and this one is twenty eight, minus fifteen by twenty eight साथ में v minus four, ये अपने पास एक स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन आ गई। देख लीजिए, सही बात है, ठीक है सर। तो यदि मैं इस इक्वेशन को सोल्व करूंगा ना, टाइम टेम्परेचर के फंक्शन में रख के, v और टेम्परेचर के बीच रिलेशन बनाऊंगा, तो पहले टेम्परेचर बढ़ेगा, फिर टेम्परेचर घटेगा, बीच में एक बार टेम्परेचर ने मैक्सिमा अटेन किया है, मतलब पहले W भी पॉजिटिव है और U भी पॉजिटिव है, इसका मतलब एनर्जी दी गई है, बात ठीक है। उसके बाद जो एनर्जी दी गई है, शुरू में सोचो जैसे मान लो बीच में यहां से आया तो ये तो W है, ये W मिला, डेल्टा U भी मिला, तो जो एनर्जी मिल गई, बाद में W इससे भी कम आ रहा है, वर्क डन की वैल्यू इससे भी कम आ रही है, दैट मींस बाद में एनर्जी सिस्टम से क्या हुई होगी, रिलीज हुई होगी, रिलीज हुई होगी। तो इस लीनियर एक्सपेंशन प्रोसेस के ड्यूरेशन में हीट एनर्जी सिस्टम में एंटर भी करती है और हीट एनर्जी सिस्टम को लीव भी करती है। चलिए सर बात को आगे की ओर बढ़ाते हैं, आगे बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। The next one is question number 14। देखिए 13 के बाद 14 में क्या कहा गया, 14 में कहा गया कि एक आइडियल लिक्विड है और स्ट्रीमलाइन मोशन है, flow through a frictionless duct varying cross section, इसका वेरिएबल क्रॉस सेक्शन है, shown in figure. Pressure P at point P, pressure P at points along the x axis is duct is most likely to be represented by, कि प्रेशर जो है उसका डिस्टेंस के साथ वेरिएशन जो है वो सबसे अच्छा रिप्रेजेंटेशन कहाँ हो रहा है। मैंने कहा देखो जब ये यहां से यहां की ओर आता है ना तो इसका क्रॉस सेक्शनल एरिया जो है वो डिक्रीज हो रहा है, क्रॉस सेक्शनल एरिया डिक्रीज हो रहा है तो वेलोसिटी इंक्रीज होगी। अब P plus P one plus half rho V square is equals to P two plus half rho V two square, height तो सेम ही है, तो मैंने रो जी एच वाला टर्म हटा दिया। अब वेलोसिटी जो है वो डिक्रीज हो रही है, दैट मींस प्रेशर का टर्म जो है that will be increasing, press sorry velocity जो है वो इंक्रीज हो रही है क्योंकि A V one is equals to A two V two, area decrease velocity increase, यदि वेलोसिटी इंक्रीज होगी तो प्रेशर जो होगा that will decrease, sorry एक बार दोबारा से बात कर लेते हैं इसके ऊपर कि भाई साहब हो क्या रहा है कि एरिया जो है वो डिक्रीज हो रहा है, वेलोसिटी बढ़ रही है तो प्रेशर डिक्रीज हो रहा है। तो पहले के कंपैरिजन में बाद में प्रेशर जो है वो कम है, बाद में प्रेशर कम है, पहले ज्यादा है। तो अकॉर्डिंग टू दिस वेरिएशन के बारे में बात की कि लमसम में ग्राफ बना है, तो first one is the correct answer. बोलो ठीक बात है। चलिए तो सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 15। इसमें बोला गया है कि रिफ्लेक्टिंग सरफेस is represented by the equation y is equals to 2L upon pi sin pi x upon L, where x belongs to 0 to L. A ray of light traveling horizontally becomes vertical after reflection with the surface. The coordinates of the point where this ray is incident is. मतलब कोई एक हॉरिजॉन्टल रे है वो रिफ्लेक्शन के बाद वर्टिकल हो जाती है सरफेस से, तो पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पॉइंट के मेरे को कोऑर्डिनेट्स बतलाना है। देखो बेटा जी, यदि मैं इंसिडेंट पॉइंट्स के लिए बात करूं, हमारे पास जो सरफेस है उसके यदि इस वाले पॉइंट पे अपन बात करते हैं ना, रे कुछ इस टाइप से आ रही है और रे ऐसे जा रही है। इसका मतलब यदि मैं रे पे टेंजेंट ड्रॉ करूंगा और नॉर्मल ड्रॉ करता हूं सरफेस पर टेंजेंट और नॉर्मल, तो एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन इक्वल होते हैं। ये 45, ये 45, तो ये भी 45, तो इधर जो है ये भी 45, मतलब इसकी जो स्लोप है वो हॉरिजॉन्टल से एक्स एक्सिस से 45 डिग्री के एंगल पर है। तो आपका dy by dx जो होगा उस पॉइंट पर that will be 1045, that is 1। Okay, और हमारे पास जो इक्वेशन है, यदि मैं उसके अकॉर्डिंग बात करूं तो इक्वेशन जो दी गई है that equation is y is equal to, equation जो दी गई है y is equal to 2l upon pi sin pi x upon l। यदि मैं इस इक्वेशन को डिफरेंशिएट करता हूं ना, तो dy by dx की वैल्यू जो मेरे पास निकल के आएगी that dy by dx comes as 2l upon pi, sin का डिफरेंशिएशन कितना, cos pi x upon l, साथ में इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो pi upon l and that value is 1। Pi upon l से पाई अपॉन एल सही हो गया, कोस की वैल्यू 1 बाई टू के इक्वल आ गई, इसका मतलब पाई एक्स अपॉन एल जो आ रहा है that value is coming as pi by three. Cancel out किया तो एक्स कोऑर्डिनेट आ गया l by three. X coordinate l by three रखने पर वाई कोऑर्डिनेट की वैल्यू जो आएगी that value comes as two L upon pi, साथ में pi sine pi upon L and this value is pi upon L and this value is L by three. तो एल तो कैंसिल आउट हो गया, this is sine pi by three, sine pi by three is root three by two. तो उसका जो वाई कोऑर्डिनेट मेरे पास निकल के आ रहा है that y coordinate is root three L upon pi. बात ठीक है क्या सर?
चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। Now the next question is question number 16। 16 में बोला जा रहा है कि एक car sounding a horn of frequency 1000 hertz passes an observer कि ratio of frequency observed by the observer before and after passing the car is 11 ratio 9। तो मेरे को पता है कि बिफोर तो जो डाटा होगा that is V plus V source divided by V minus V source. Okay, ये बोला गया कि this data is 11 raise to 9 और हमें स्पीड ऑफ कार बतलानी की कार की, तो कार is a source है ना, ठीक है। चलिए पूरी बात करते हैं इसमें। हमने कहा जी साहब फ्रीक्वेंसी का जो रेशियो है ना वो 11 रेस टू 9 है। तो एक्चुअली में क्या है, जैसे मान लो यहां पर ऑब्जर्वर है और कार इधर वाली डायरेक्शन से ट्रेवल करती हुई जा रही है, तो इस वाले केस में फ्रीक्वेंसी F1 की वैल्यू होगी V upon V minus V car into में F नोट, और दूसरे वाले केस में फ्रीक्वेंसी जो होगी, मैं डायरेक्ट रेशियो लिख रहा था, that is V upon V plus V car, मतलब जब कार इसको क्रॉस करके आगे की तरफ जा, जा रही होगी तो यदि मैं इन दोनों फ्रीक्वेंसीज का रेशियो कैलकुलेट करूंगा F1 ratio F2, that ratio comes as 11 raise to 9 and that is V plus VC upon V minus VC। Let's multiply it. तो 11V minus में 11VC is equals to 9V plus में 9VC। यहां से देखेंगे ये डाटा इधर 20VC, this is 2V, then 2V comes as 20VC। So from here we can say that VC की वैल्यू जो मेरे पास कैलकुलेट होकर आ रही है that value is coming as V by 10। So according to this first one is the correct answer. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। 16 के बाद the next one is question number 17। 17 में अपने को बोला जा रहा है कि acceleration of an electron in the first orbit of hydrogen atom, कि हाइड्रोजन एटम के फर्स्ट ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन का एक्सेलरेशन क्या होगा। हमने कहा साहब देखो हाइड्रोजन का फर्स्ट ऑर्बिट है, उसमें इलेक्ट्रॉन का एक्सेलरेशन कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहली चीज रेडियस के टर्म्स में तो एमवीआर की value N H upon two pi के इक्वल होती है, एन की वैल्यू 1 रखनी, तो वी की वैल्यू कैलकुलेट होकर जो आ रही है मेरे पास that is N H upon two pi M R. जो डाटा है उनके बेसिस पे बात करनी है मेरे को, ठीक है। और एक्सेलरेशन जो होता है वो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन होता है उसके पास केवल, there is no tangential acceleration while electron is revolving in this in these type of orbits. तो v square by r calculate करना है, एन के प्लेस पे 1 रखना है, it is h square divided by 4 pi square m square, और आर से मल्टीप्लाई और करना है, so this value comes as r cube. So according to this third one is the correct answer. चलिए सर आगे बढ़ाते हैं बात को। 17 के बाद the next one is question number 18। देखिए 18 में क्या कहा जा रहा है कि figure shows the graph of deviation del versus angle of incidence for a light ray striking on a prism. एक प्रिज्म पर जो लाइट रे स्ट्राइक कर रही है उसका डेविएशन ऑफ एंगल, डेविएशन और एंगल ऑफ इंसिडेंस का ग्राफ दिया गया है and I have to calculate prism angle. तो सुनो, डेल जो होता है वो आई प्लस ई माइनस में ए होता है ना, डेल की वैल्यू है 30। अब यदि इन दोनों एंगल ऑफ इंसिडेंस के लिए सेम डेविएशन है तो इस पॉइंट पर ये एंगल ऑफ इमरजेंस होता है, सो इट इज 15 प्लस में 60 माइनस में ए। तो ए की वैल्यू सोल्व करने पर यहां से जो प्रिज्म एंगल कैलकुलेट होकर आ रहा है मेरे पास, सॉरी 45 degree is the correct answer. So second is the correct answer. चलिए सर 18 के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। The next one is question number 19। 19 में बोला जा रहा है कि इन अ टग ऑफ वार, रस्साकसी का जो खेल होता है उसमें team that exerts a large tangential force on the ground wins. अच्छा, एक चीज इंपॉर्टेंट है इसमें कि यदि मैं जैसे मान लो इस पॉइंट पे बात कर रहा हूं, यहां से रस्सी है, ये कॉमन पॉइंट है, यहां पर एक पर्सन है जो इसको खींच रहा है और यहां पर दूसरा पर्सन है, सिंगल पर्सन की टीम बना लेते हैं अपने, क्या दिक्कत है, ये इसको खींच रहा है, रस्सी को पकड़ रखा है और वो खींच रहा है। तो जो पर्सन मान लो ये विनिंग टीम में है ना, तो ये वाला पर्सन एक्चुअली में अपने वाले प्लेस से मूव ही नहीं करेगा, ये दूसरे पर्सन को खींच रहा है, टेंजेंशियल फोर्स लगा के अपने आप को रोक के रखते हैं और दूसरे वाले पर्सन को अपनी तरफ खींचते हैं। That means displacement of this winning team is always zero, while displacement of this losing team is in this direction. बात ठीक है क्या? अब ये लूजिंग टीम ग्राउंड पे इधर फोर्स लगाएगी तो ग्राउंड इस लूजिंग टीम पे इधर फोर्स लगाएगा। बोलो ठीक बात। चलिए अब ऑप्शन बाय ऑप्शन बात करते हैं। कंसिडर, पहले क्वेश्चन पूरा पढ़ ले। Consider the period in which a team is dragging the opposite team by applying a large tangential force on the ground. ज्यादा टेंजेंशियल फोर्स लगा के वो खींच रहे हैं। Which of the following work is negative? इनमें से कौन सा नेगेटिव है? तो work by losing team on the winning team, losing team का विनिंग टीम पर वर्क जीरो, क्योंकि विनिंग टीम का कोई डिस्प्लेसमेंट ही नहीं है। Second one, work done by the ground on the winning team, ground winning team का कोई डिस्प्लेसमेंट नहीं है, work done by the ground is zero. Work done by the ground on the losing team, obviously ground जो है विनिंग टीम इस पर, लूजिंग टीम इधर फोर्स लगाएगी, खींचने की कोशिश करेगी। हाँ, अलग बात है कि विनिंग टीम ज्यादा फोर्स लगा रही है, हम लूजिंग टीम और ग्राउंड की बात करते हैं। तो लूजिंग टीम इस पर इधर वाले डायरेक्शन में फोर्स लगाएगी तो ग्राउंड इस पर इधर फोर्स लगाएगा। इस टीम का डिस्प्लेसमेंट इधर है, फोर्स इधर लग रहा है, so this work done will be negative. तो हारने दल, दल द्वारा धरातल पर किया गया जो कार्य है, work done by the ground, हारने वाले दल पर, सॉरी, हारने वाले दल पर धरातल द्वारा किया गया कार्य, that work done will be negative. So according to this third one is the correct answer. चलिए सर आगे बढ़ाते हैं बात को। 19 के बाद the next one is question number 20। 20 में बोला गया है the system is released from rest from the position shown in the diagram. इससे अपने रेस्ट से छोड़ा है। ए और बी का मास स्मॉल एम और कैपिटल एम है, सारी सरफेसेस स्मूथ है, तो normal reaction force between A and B, A और बी के बीच नॉर्मल रिएक्शन फोर्स। सुनो बात को, जैसे ही मैं बी का एफबीडी बनाऊंगा ना, तो बी की वाली जो पुली है वो बी से अटैच्ड है, तो इस पर इधर फोर्स लगा रही होगी, तो बी का जो डिस्प्लेसमेंट होगा that will be in this direction. A पर इस डायरेक्शन में कोई फोर्स होगा ही नहीं, तो ऑब्वियसली ए जो है ना वो एक्चुअली में थोड़ा सा, मतलब सूडो फोर्स लगा के देखोगे तो ए जो है वो थोड़ा सा ग्राउंड मतलब वर्टिकल से इंक्लाइंड होकर चला जाएगा, मतलब वो एग्जैक्टली वर्टिकल भी नहीं रहेगा। तो after the start of the motion there will be no contact between A and B, so there will be no reaction force between A and B. So according to this fourth one is the correct answer. चलिए सर आगे बढ़ाते हैं बात को। ये वाला जो सेक्शन था बेटा इसमें 20 सिंगल चॉइस क्वेश्चंस थे। नेक्स्ट सेक्शन के लिए अपन बात करें, इसमें अपने पास 10 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हैं।
<clears throat> इन 10 में से हमें 5 करने हैं। तो इस टाइप का पेपर जिसमें मल्टीपल चॉइस, अ, 10, अ, न्यूमेरिकल वैल्यू क्वेश्चंस हैं, इनमें से 10 में से 5 करने हैं। तो बेटा जी सिंपलेस्ट क्वेश्चन छांटते जाओ, उनको करते जाओ, क्योंकि 10 में से कोई 5 बिल्कुल इजी वाले होंगे। That's the trick for this part, क्योंकि इसमें बिल्कुल पूरे 20 क्वेश्चन स्कोर किए जा सकते हैं। इस टाइप के पार्ट में कभी भी हमें इमोशनल होकर अपना नुकसान नहीं करना है। चलिए तो पहले वाले क्वेश्चन से शुरू करते हैं। पहले वाले क्वेश्चन में बोला जा रहा है that a cell is connected between the points A and C of a circular conductor ABCD at center, okay, at center O AOC is equals to 60 degree। मतलब AOC 60 डिग्री है और ये एक यूनिफॉर्म वायर है ABCD, इसके साथ अपन ने एक सेल को कनेक्ट कर रखा है, ठीक है। ये वाला एंगल 60 डिग्री का बन रहा है। B1 और B2 जो है वो ABC और ADC के थ्रू मैग्नेटिक फील्ड जो बन रहे हैं ऊपर, उनका मैग्नीट्यूड है। तो इनका रेशियो क्या होगा? बहुत स्टैंडर्ड सा क्वेश्चन है, वैसे इनका रेशियो 1 आता है। चलिए अपन सोल्व करके देख लेते हैं। देखो होगा क्या कि जब मैं इन दोनों वायर्स पे बात करूं, लेट सपोज इसकी यूनिट लेंथ का रेजिस्टेंस आर है, या फिर अपन कह देते हैं इसकी यूनिट लेंथ का रेजिस्टेंस लैम्डा है, तो इसकी लेंथ जो आई वो 2 पाई माइनस में थीटा इंटू में रेडियस आर। यदि ये वाला एंगल थीटा है तो इधर वाली ये वाला एंगल 2 पाई माइनस थीटा होगा। सिमिलरली इधर वाली साइड के लिए मैं बोलूंगा तो इधर वाली साइड का रेजिस्टेंस आ जाएगा लैम्डा इंटू में आर थीटा। जब मैं करंट की बात करूंगा इधर वाले पोर्शन में, तो इधर वाले पोर्शन में करंट की वैल्यू आ जाएगी टोटल करंट इंटू में lambda R theta divided by lambda. R one plus R two होता है तो मैं सीधा सीधा लैम्डा इंटू में टू पाई आर लिख देता हूं। This value is lambda into में टू पाई आर. ये ऊपर वाले पार्ट में करंट है। नीचे वाले पार्ट में जो करंट होगा आई टू, उसकी वैल्यू होगी आई इंटू में टू पाई माइनस में theta lambda R divided by lambda into two pi R. Battery से आने वाली टोटल करंट जो है उसको मैंने आई माना है, ठीक है। अब सुनो बात को, तो इसका जो मैग्नेटिक फील्ड होगा वो मेरे पास आएगा mu naught I one divided by two R into में two pi minus theta divided by two pi, और इसका जो मैग्नेटिक फील्ड आएगा वो mu naught I two divided by two R, साथ में अपने पास थीटा अपॉन टू पाई। दोनों की वैल्यू कैलकुलेट करोगे, दोनों की वैल्यू सेम आएगी। आप तो ये चेक कर लो कि I one into इसका प्रोडक्ट और आई टू इंटू इसका प्रोडक्ट दोनों का सेम आएगा, तो दोनों के जो मैग्नेटिक फील्ड आते हैं वो मैग्नीट्यूड में सेम होते हैं। इसी वजह से इस टाइप के सिचुएशन में इस लूप की वजह से ओ पर मैग्नेटिक फील्ड की नेट वैल्यू जो होती है केवल लूप की वजह से वो कितनी आती है, जीरो आती है। So according to this B one is equal to B two, so 1 is the correct answer. चलिए सर आगे बढ़ाते हैं बात को।
नेक्स्ट क्वेश्चन की यदि मैं बात करूं, क्वेश्चन नंबर टू, इसमें बोला गया कि एक डिस्क है जिसकी रेडियस दो मीटर है, इसको स्मूथ हॉरिजॉन्टल सरफेस पर रखा गया है। Velocity of point A and B given as shown in diagram. A और बी की वेलोसिटी डायग्राम में दिखाई गई है। Double of distance of O and axis of rotation at a particular instant, कि इस गिवन इंस्टेंट पर एक्सिस ऑफ रोटेशन और ओ के बीच की डिस्टेंस की डबल वैल्यू मीटर में कितनी होगी। मैंने कहा भाई साहब सुनो, ऑब्वियसली एक्सिस ऑफ रोटेशन यहां से बीच से होगी। मान लो ये डिस्टेंस जो है ना, ये डिस्टेंस एक्स है, तो ये वाली डिस्टेंस कितनी होगी? बोले जी ये डिस्टेंस फोर माइनस एक्स होगी, क्योंकि रेडियस दो मीटर दी हुई है। बोलो हाँ या ना। तो हमने कहा कि ओमेगा की वैल्यू लिखते हैं, मतलब जैसे two point five upon four minus x, और इधर वाला डाटा one point five upon x लिखते हैं बेटा। That is the मतलब ओमेगा दोनों तरफ से सेम आना चाहिए, v by r, v by r. तो हमने कहा जी यहां से ये वाला डाटा था फाइव बाई टू, तो five upon four minus x and this value is three upon x. Multiply कर लो, five x is equal to this value will be fifteen minus में थ्री एक्स, इसको इधर ले आओ, this value is what eight x and this value is fifty. देखो इसमें अपने से एक एरर होगी ना यहाँ पे कि three into four that value will be twelve, दोबारा से चेक किया यार, तो ये वाला डाटा ट्वेल्व आ गया। ये वाला डाटा जैसे ही ट्वेल्व आया तो एट एक्स की वैल्यू ट्वेल्व की इक्वल आ गई, इसका मतलब एक्स की वैल्यू जो आ रही है ना बेटा वो वन पॉइंट फाइव मीटर आ रही है। अब एक्स की वैल्यू वन पॉइंट फाइव मीटर आई कहां से बेटा, ओ से। अब यहां से वन पॉइंट सॉरी बी से, बी से वन पॉइंट फाइव एक्चुअली यहां होगा, तो उसकी ओ से जो डिस्टेंस होगी that distance will be zero point five metre, और मुझे इस ओ से डिस्टेंस के डबल का डाटा चेक करना है, तो 0.5 का डबल यदि अपन बात करेंगे then that value will be what one metre. So according to this one is the correct answer. चलिए सर आगे बढ़ाते हैं, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर टू के बाद। Next one is question number three. देखिए क्या कहा जा रहा है कि दो सोलेनॉइड्स हैं A and B placed near to each other coaxially, okay. Number of turns of A is four A in four hundred and B में जो टर्न्स है वो सेवन हंड्रेड है। A current of 3.5 ampere in coil A, coil A में 3.5 एम्पियर की जो करंट है वो 300 माइक्रो वेबर का टर्न ईच टर्न ए में फ्लक्स जनरेट करती है और बी में 90 माइक्रो वेबर का फ्लक्स जनरेट करती है फॉर ईच टर्न। मेरे को इंड्यूस्ड ईएमएफ बी में कैलकुलेट करना है। बी में यदि इंड्यूस्ड ईएमएफ कैलकुलेट करना है तो सबसे पहले मुझे कोफिशिएंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्टेंस चाहिए। तो बी का जो टोटल फ्लक्स आया दैट इज 90 इंटू टेन की power minus six is equal to M into में टोटल नंबर ऑफ टर्न्स भी लिखने पड़ेंगे 700 इंटू में करंट दैट इज 3.5। तो कोफिशिएंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्टेंस देखें तो 700 इंटू में 90 इंटू में 10 की पावर माइनस सिक्स डिवाइडेड बाई 35 और इस 10 को इधर भेज दिया मैंने ताकि ये कटे कम से कम, ये 20 टाइम्स। अब देखो 1 2 3, तो वैल्यू आ गई 18 इंटू टेन की power minus three. This is the coefficient of mutual inductance. V calculate करना है, V की value L D I by M D I by D T होती है। Coefficient of mutual inductance is 18 into 10 की power minus three and di by dt that value is 0.5. 18 into 0.5 this value is 9 into 10 की पावर माइनस थ्री। मुझे प्रेरित विद्युत वाहक बल की वैल्यू मिली वोल्ट में कैलकुलेट करनी है, तो मिली वोल्ट में ये वाली वैल्यू 9 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, मतलब बोले तो 9 मिली वोल्ट, मतलब 9 is the correct answer for this question. चलिए सर क्वेश्चन नंबर 3 के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें। The next one is question number 4। देखिए फोर्थ में क्या कहा जा रहा है कि एक प्लेन मिरर है और ये प्लेन मिरर अपने पास इस डायरेक्शन में 2 सेंटीमीटर पर सेकंड से मूविंग है। चलिए साथ साथ डाटा लेते चलेंगे ना। एक पार्टिकल ए है जिसकी वेलोसिटी टेन रूट टू है, ओके, और एक पार्ट 45 डिग्री के एंगल पे मेंशन है। पार्टिकल बी की वेलोसिटी इधर 5 सेंटीमीटर पर सेकंड है। बी की इमेज की वेलोसिटी ए की इमेज के रेस्पेक्ट में मैग्नीट्यूड में बतलानी है। वो मैग्नीट्यूड में अपने को सापेक्ष वेग का परिमाण रूट तीन सौ प्लस एक्स दे रखा है, तो हमें एक्स की वैल्यू कैलकुलेट करके बतलानी है। ठीक बात है साहब। अब बी वाला जो पार्टिकल है ना बेटा, बी वाला पार्टिकल इधर मूविंग है 5 से, तो मैंने कहा ये इधर मूविंग है 2 से, तो ये जो पार्टिकल है इसकी इमेज वो इधर मूविंग होगी 5 से, इधर इसकी डबल वेलोसिटी लगेगी 4, तो बी की जो वेलोसिटी आ रही है वो इस वाली डायरेक्शन में 1 आ रही है। बी की वेलोसिटी इस वाली डायरेक्शन में 1 आ रही है। ए के बारे में बात करते हैं। ए के पास वेलोसिटी इधर टेन रूट टू है, कंपोनेंट तोड़ेंगे तो इधर वाली भी 10 आएगी और इधर वाली भी 10 आएगी। ये तो अपोजिट में लग जाती है, ये 10 लग गई और 4 इसकी लग गई और ये 10 एज इट रह गई। बोलो सही है। मिरर की वेलोसिटी नॉर्मल के डायरेक्शन में डबल लग जाती है। इनकी रिलेटिव कैलकुलेट करोगे तो आई कैप में तो 15 आई कैप आ जाएगा और जे कैप में 10 जे कैप आ जाएगा। प्लस माइनस से कोई कंसर्न नहीं है, मैग्नीट्यूड देखना वैसे भी। तो जब आप इसका मैग्नीट्यूड कैलकुलेट करोगे that will be 225 plus में 100, so that value is under root में 325। तो इस डाटा को अपन लिख सकते हैं अंडर रूट 300 प्लस में एक्स, तो एक्स की वैल्यू जो अपने पास सोल्व होकर आ रही है that value is coming as 25। बोलो ठीक बात है क्या सर? चलिए सर अगले वाले क्वेश्चन की बात करते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास है क्वेश्चन नंबर 5, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। देखो मैंने कहा ना कि 10 में से 5 क्वेश्चन बहुत ईजी होते हैं, तो सिलेक्शन मेथड पे जाना आसान रहेगा, स्कोर भी ज्यादा बूस्ट होगा।
कि error in measurement of mass है 0.46% और वॉल्यूम में 0.4% है, तो मेरे को डेंसिटी में एरर कैलकुलेट करनी है। देखो साहब सीधी सी बात है, density is equal to mass upon volume होता है। इसमें 0.6 है, इसमें 0.4 है, तो डेंसिटी कैलकुलेशन में परसेंटेज एरर जो मेरे पास होगी that percentage error will be 1%, so 1 is the correct answer. चलिए सर फिफ्थ के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। The next one is question number 6। 6 में बोला जा रहा है कि दो साउंड वेव्स हैं, स्लाइटली डिफरेंट फ्रीक्वेंसी की है, जिनके एम्पलीट्यूड 11 और 9 है। What is the different of uh, difference of sound levels in decibel of maximum and minimum intensities at head at a point? किसी पॉइंट पर ऑब्वियसली स्लाइटली डिफरेंट फ्रीक्वेंसीज हैं तो बीट्स जनरेट करेंगी, तो maximum amplitude A1 plus A2 होगा, minimum amplitude A1 minus A2 होगा, और मेरे को उनकी इंटेंसिटीज में डिफरेंस, वो भी डेसिबल में, तो डेसिबल में यदि मैं डिफरेंस की बात करूंगा तो मैं कहूंगा 10 log 10 maximum intensity will be under root I1 plus under root I2 का whole square and minimum intensity will be 10 log 10 under root I1 minus under root I2 का whole square divided by I naught वाला डाटा रहेगा ही रहेगा डेसिबल में। तो ये डाटा मेरे पास 10 log 10 root I1 by I2 plus 1 divided by root I1 minus I2 minus 1 इसका whole square. I proportional A square होता तो ये A1 plus A2, ये A1 minus A2. So this data comes as 10 log 10 A1 by A2 that is 11 by 9 plus 1, ये भी 10 में होता है बेस, इसका होल स्क्वायर को बाहर भेजा तो 20 divided by 11 by 9 minus में 1. This data will be 20 by 9, this data will be 2 by 9, so this is 20 by 2 that is 10. So this data comes as 20 log 10 10. इसकी वैल्यू जो है वो किसके इक्वल होती है, 1 के इक्वल होती है। तो दोनों फ्रीक्वेंसीज में जो डिफरेंस मेरे पास कैलकुलेट होकर आ रहा है that difference is 20 decibel. बोलो ठीक बात है क्या सर? चलिए सर आगे बढ़ाते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें। Next one is question number 7। 7 में बोला गया कि चार सॉलिड स्फीयर्स हैं। मैंने कहा हर एक का डायमीटर या फिर रेडियस स्मॉल are ले लो, और वो कुछ इस टाइप से रखे गए हैं, मास दे रखा है, placed with centres at the corners of square of side 4 centimetre. इनके सेंटर्स को अपन ने इसको यहां, इसको यहां, इसको यहां, इसको यहां रखा गया है। The moment of inertia of the system about the diagonal of the square, इस इसके डायगोनल के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया बताना है। मैंने कहा ये two by five M R square, ये two by five M R square, ये डिस्टेंस यदि साइड लेंथ ए है तो ए बाई रूट टू, ये डिस्टेंस भी ए बाई रूट टू। तो मैंने कहा इसका two by five M R square, इसका two by five M R square, R is the radius, उसका डबल करेंगे प्लस उन दोनों के लिए two times of two by five M R square plus M A by root two का स्क्वायर। यदि अपन इसमें डाटा रख के चेक करते हैं ना तो ये डाटा नाइन इंटू टेन की पावर माइनस फोर के जी मीटर स्क्वायर आता है। अपने से एन की वैल्यू पूछी गई है क्वेश्चन में, तो एन की वैल्यू जो आएगी that value will be 9। ठीक बात है सर। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 7 के बाद the next one is question number 8। देखिए एट्थ में क्या कहा गया, कि एक इंक्लाइंड प्लेन है that is moving with a constant velocity 4 metre per second on a horizontal surface as shown in the figure. एक block is block of mass 2 kg constant velocity से मूव कर रहा है, दैट मींस हमने कोई एक्सटर्नल फोर्स लगा के उसको कांस्टेंट वेलोसिटी से मोशन में रखा है। As shown in figure, if a block of mass 2 kg is kept at top of the inclined plane, there is no friction between the block and the inclined. Block और inclined के बीच कोई friction नहीं है। Distance traveled by the inclined till the block reaches the bottom of inclined is root x meter. कि जब ब्लॉक इंक्लाइंड के बॉटम पे पहुंचता है उतने टाइम में इंक्लाइंड रूट एक्स मीटर की डिस्टेंस ट्रेवल करना है। मेरे को एक्स की वैल्यू बताना है, जी की वैल्यू अपन ने 10 ले ली। मैंने कहा भाई साहब देखो ऐसा, ये इधर वाली डायरेक्शन में ये 4 है ना, यदि पहले तो इसको क्लियर कर लेते हैं तो ये 5 आएगा। इसका इधर वाली डायरेक्शन में acceleration g sine 53 4 by five that will be 8। तो 5 मीटर की डिस्टेंस ट्रेवल करने में बॉडी को जो टाइम लगेगा that time is root five by four. अब इतने टाइम में इंक्लाइंड प्लेन जो डिस्टेंस ट्रेवल करके जाएगा that will be under root of 20 metre. मेरे को एक्स की वैल्यू बतानी है, एक्स की वैल्यू कितनी है, एक्स की वैल्यू कितनी आ रही है अपने पास 20। बोलो ठीक बात है क्या सर? चलिए आगे बढ़ाते हैं बात को। क्वेश्चन नंबर 8 के बाद next one is question number 9। देखिए 9 में क्या कहा गया कि एक पार्टिकल एक्स वाई प्लेन में मूविंग है, किसी पर्टिकुलर इंस्टेंट पर इसकी वेलोसिटी और एक्सेलरेशन दे रखे हैं and we have to calculate the tangential acceleration at this instant. इस क्वेश्चन को ऐसे भी पूछा जा सकता है कि you have to calculate the changing rate of speed that is also known as the tangential acceleration. हमने कहा जी ठीक है, सबसे पहले बॉडी की वेलोसिटी की बात करते हैं, that is 3 i cap plus 4 j cap. Now what is the acceleration at this instant? That is I cap, sorry, 2i cap plus j cap. Now what is the tangential acceleration? That will be component of acceleration along the velocity. Dot product 6 plus 4 divided by velocity का square, that is 25 into my velocity 3i cap plus 4 j cap. This data will be 2 by 5 into में 3i cap plus 4 j cap. ऐसे किया ना मैंने, एक्चुअली मैं ये किया है a dot v upon v square into में v vector. This is the component of acceleration along the velocity. अब यहां से यदि मैं बात करूं तो at की वैल्यू मेरे पास टू बाई फाइव और मैग्नीट्यूड में ये वाला डाटा कितना आ रहा है 5, तो ये कैंसिल आउट हो गया। तो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन जो मेरे पास कैलकुलेट होकर आ रहा है that value is coming as 2 metre per second square. चलिए सर नाइन्थ के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट वन जो पेपर का लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 10।
टेंथ में बोला गया कि magnetic field in a cylindrical region that has a radius 2.8 centimetre varies sinusoidally between maximum value, minimum value 16.8 और maximum 17.2 at a frequency this. Cross section of the magnetic field is created by the magnet is shown. मतलब मैग्नेटिक फील्ड जो है वो मैग्नेट से जो क्रिएट हुआ है ना, उसका क्रॉस सेक्शन डायग्राम में दिखाया गया। रेडियल डिस्टेंस 2 सेंटीमीटर एक्सिस से मेरे को इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू जो है वो इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू जो है वो मिली न्यूटन पर कुलाम में यदि x ऑब्टेन होती है then I have to calculate the value of x by 10। बोले जी ठीक बात है। हमने कहा साहब देखो ऐसा, सबसे पहली बात तो मैग्नेटिक फील्ड जो होगा that magnetic field will be 17 plus 0.2 sine omega t, जहां ओमेगा की वैल्यू 2 पाई एफ के इक्वल होगी, मैक्सिमम 17.2 मिनिमम 16.8। और उस डिस्टेंस पर इलेक्ट्रिक फील्ड जो इंड्यूस होता है पाई आर स्क्वायर, साथ में डीबी बाई dt, तो 0.2 omega cos omega t. Maximum value चाहिए तो मैक्सिमम वैल्यू के लिए ई की जो मैक्सिमम वैल्यू होगी that will be r into zero point two into omega. R is 2 centimetre, 10 की power minus two, this value is 0.2, omega is 2 pi f, frequency is 60 upon pi. चलिए सर देखिए पाई से पाई सही हो गया, सबसे पहली चीज तो ये। अब ये डाटा जो मेरे पास आ रहा है this data is 2 into two into two into में 60, एक मिनट, डिवाइडेड बाई 2 और आएगा, ये वाला डाटा 2 बच गया, ये 2 तो ये 2 तो गया। And this data will be 10 की पावर माइनस थ्री में भेजा तो 4 into sixty that is 240 into 10 की पावर माइनस थ्री, तो मिली न्यूटन पर कुलाम में देखेंगे तो 240 मिली न्यूटन पर कुलाम आ रहा है। वो वैल्यू x बोली गई है and we have to calculate the value of x by 10। तो x यदि 240 है तो x by 10 will be 24, so 24 is the correct answer for this question. Okay dear, so that's all from my side in this discussion. मिलते हैं फिर बाद में, तब तक के लिए good bye.
Hello everyone, myself Kamlesh Chaudhary, team physics CLC Sikar. आज हम DCM फॉर JEE 2022 का MTS 7 out of 7 discuss करने जा रहे हैं। JEE advance part 1 physics, जिसमें जिसमें 4 सिंगल चॉइस क्वेश्चन है सेक्शन ए के अंदर। तो सेक्शन ए का फर्स्ट क्वेश्चन है कि दो पार्टिकल स्टार्ट कर रहे हैं ओ से, स्लाइड कर रहे हैं स्ट्रेट स्मूथ वायर के अलोंग, जिसका इंक्लिनेशन 30 और 60 है वर्टिकल से, सेम वर्टिकल प्लेन है और पासेस दोनों सेम पॉइंट ओ से हो रहे हैं। तो रिलेटिव एक्सेलरेशन बताना है यहाँ पे, फर्स्ट का सेकंड का फर्स्ट के रेस्पेक्ट में मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन। तो देखें यहां पर एक कोई भी एंगल थीटा मान लो वर्टिकल से, तो जो पार्टिकल इसके अलोंग स्लाइड होके आ रहा है इस पे डाउनवर्ड mg लग रहा था, mg का इधर कंपोनेंट आ जाएगा mg cos theta, तो इसका एक्सेलरेशन आ जाएगा, फोर्स बाय मास करोगे तो इसका एक्सेलरेशन आ जाएगा जी कॉस थीटा। ये का एक्सेलरेशन हो गया, सही है। अब हमें क्या करना है, रिलेटिव एक्सेलरेशन निकालना है, थीटा की वैल्यू एक के लिए 30, दूसरे के लिए 60। तो रिलेटिव एक्सेलरेशन के लिए दोनों का डिफरेंस लोगे तो रिलेटिव एक्सेलरेशन वेक्टर फॉर्म में लिख देते हैं एक बार इनको। तो किसी भी एक का एक्सेलरेशन मैं लिख सकता हूं vertical component g cos theta का cos component cos theta j cap या minus j cap downward. Horizontal में एक्सेलरेशन हो जाएगा plus g sine cos theta का sine component sine theta i cap. ये किसी भी एक का एक्सेलरेशन यहाँ पे हो जाएगा। हमें रिलेटिव कैलकुलेट करना है, ये एक्सेलरेशन है तो डिफरेंस ले लें, एक के लिए थीटा की वैल्यू है 60, एक के लिए 30, तो ये वैल्यूज आ जाएगी माइनस जी कॉमन ले लो, कॉस थीटा भी कॉमन ले लो, तो कॉस एक के लिए लिख दिया 60 और दूसरे और उसके लिए कॉस 60 जे कैप और माइनस कॉमन ले रखा था तो यहां पे माइनस आ जाएगा साइन 60 आई कैप। अब माइनस करना है दूसरा, तो minus minus g cos 30 cos 30 j cap minus sine 30 i cap, सही है। तो इस तरह से रिलेटिव एक्सेलरेशन कैलकुलेट करना था। इसके अंदर टर्म देखोगे g cos 60 sine 60 minus minus plus, और यहां पे g cos 60 cos 30 sine 30, दोनों की वैल्यू सेम आएगी क्योंकि ये है हाफ, ये रूट थ्री बाई टू, यहां पे ये रूट थ्री बाई टू, ये हाफ। मल्टीप्लाई करेंगे माइनस माइनस प्लस, एक माइनस रह जाएगा इधर प्लस, तो ये वाला टर्म कैंसिल हो जाएगा। यहाँ फाइनल रह जाएगा जी कॉस 60 का स्क्वायर, कॉस 60 होगा वन बाई टू, तो जी बाई टू का स्क्वायर जी बाई फोर माइनस का जे में, और ये रह जाएगा प्लस जे में जी और cos 30 root three by two जिसका स्क्वायर हो जाएगा थ्री बाई फोर और जे कैप। तो ये वैल्यू आ गई g by two j cap के बराबर। इसका मतलब relative acceleration g by two के बराबर आएगा और वर्टिकल डायरेक्शन में यहाँ पे आ रहा होगा। तो ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन यहाँ पे g by two in vertical direction, first option अपना करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, question number two. Question number two में एक कार ट्रेवल कर रही है टेन मीटर पर सेकंड से और जिसने एक हॉर्न जो बजाया उसकी फ्रीक्वेंसी दे रखी है 500 हर्ट्ज। तो कार की वेलोसिटी गिवन है, फ्रीक्वेंसी गिवन है और एक सेकंड कार है जो इसके बिहाइंड है फर्स्ट कार के और सेम डायरेक्शन में ट्रेवल कर रही है, इससे सेम डायरेक्शन में है उसके पीछे। तो sound can also be heard in the second car by reflection of sound through the bridge. आगे ब्रिज है उससे साउंड रिफ्लेक्ट होके और आ रहा है, तो बीट फ्रीक्वेंसी कितनी सुनाई देगी सेकंड वाले को, ड्राइवर को, वो पूछा हुआ है। तो देखिए आगे एक जो कार है वो मूव करती जा रही है, फर्स्ट बोल देते हैं जिसकी वेलोसिटी है टेन मीटर पर सेकंड, सेकंड इधर है जिसकी वेलोसिटी है आगे की ओर ट्वेंटी मीटर पर सेकंड।
और आगे एक ब्रिज है जिसकी वजह से साउंड रिफ्लेक्ट होके आएगा। तो एक तो साउंड इसके पास डायरेक्टली पहुंचा, एक साउंड इधर की ओर गया, रिफ्लेक्ट होके फिर वापस आ रहा होगा। तो इन दोनों में फ्रीक्वेंसी में डिफरेंस आएगा, वो फ्रीक्वेंसी में डिफरेंस देखते हैं। तो साउंड की वेलोसिटी 340 है, ये यूज कर लेंगे, फ्रीक्वेंसी 500 यूज करते हैं जरा। तो इसके अंदर जो साउंड डायरेक्ट पहुंचेगा उसकी फ्रीक्वेंसी F1 लिख रहा हूं मैं, तो F1 की वैल्यू आ जाएगी, जो सोर्स है वो अवे जा रहा है, ऑब्जर्वर उसकी तरफ अप्रोच कर रहा है, तो V plus velocity of observer upon V minus V S, away जाता, अवे जा रहा है तो बीच में प्लस आ जाएगा, इनटू F, ये फ्रीक्वेंसी इसको लगेगी डायरेक्ट साउंड जो पहुंच रहा है। अब जो रिफ्लेक्टेड है, रिफ्लेक्टेड के केस में हम ये कंसीडर कर सकते हैं कि इसको एज ए इमेज कंसीडर कर लो और ये बोल दो कि ये जो सोर्स है वो इस तरफ 10 मीटर पर सेकंड से जा रहा है। तो दूसरी सिचुएशन में ये है कि एक सोर्स 10 मीटर पर सेकंड से एक ऑब्जर्वर की तरफ जा रहा है, ऑब्जर्वर इसी की तरफ अप्रोच कर रहा है। तो जब वॉल हो, रिफ्लेक्शन हो, तो ये कंसीडर कर सकते हैं। तो जो सेकंड फ्रीक्वेंसी है वो हो गई V प्लस वी नॉट, और दोनों अप्रोच कर रहे थे तो नीचे भी आ जाएगा माइनस इंटू एफ, ये आ जाएगा। बीट फ्रीक्वेंसी बोलेंगे, दोनों फ्रीक्वेंसी में डिफरेंस, डिफरेंस लिया दोनों के अंदर, तो डिफरेंस ये फ्रीक्वेंसी ज्यादा माइनस ये, तो ये आ जाएगा V plus V naught F तो कॉमन आ जाएगा इनमें दोनों के अंदर। डिफरेंस लेंगे तो नीचे एलसीएम आ जाएगा V square minus V S square और ऊपर वैल्यू रह जाएगी टू वी एस। ये फ्रीक्वेंसी में डिफरेंस है। अब वैल्यूज गिवन है, इसकी वेलोसिटी है 330, 340, वेलोसिटी उसकी दे रखी है 20, ये वेलोसिटी है 10, फ्रीक्वेंसी 500। तो इससे जब हम कैलकुलेट करते हैं तो ये वैल्यू अप्रोक्सीमेट आ जाती है 31 हर्ट्ज के आसपास। तो इसको बीट फ्रीक्वेंसी या फ्रीक्वेंसी में जो डिफरेंस लगेगा वो 31 हर्ट्ज के बराबर लगेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री। थ्री के अंदर एक सिलेंडर दे रखा है जो दो मटेरियल से बना हुआ है, thermal conductivity K1 inner part, outer K2 से, और टेम्परेचर दोनों सरफेस के अक्रॉस T1 T2 maintain किया हुआ है। तो K1 K2 का रेशियो क्या होगा अगर दोनों से सेम हीट करंट फ्लो हो रहा है, दोनों पार्ट से हीट सेम फ्लो हो रही है, इधर से इधर हीट फ्लो हो रहा है, इधर से इसमें से हीट फ्लो हो रहा है, दोनों बराबर है। तो रेट ऑफ हीट फ्लो बराबर कर दें, तो फर्स्ट वाले के अंदर रेट ऑफ हीट फ्लो आ जाएगा dQ by dt बराबर के एरिया, ये वाला एरिया है फर्स्ट पार्ट के लिए जो कि pi R square, K A delta T by L, ये रेट ऑफ हीट फ्लो होगा अंदर वाले पार्ट से। ऐसे ही बाहर वाले पार्ट से रेट ऑफ हीट फ्लो निकालना है तो के बाहर वाले पार्ट का एरिया, तो इस वाले पार्ट का एरिया आ जाएगा आउटर पूरा कंप्लीट एरिया जो था four two R pi two R square, तो फोर Pi R square area था आउटर का, उसमें से इनर वाला हटा देंगे पाई आर स्क्वायर, तो पूरा आउटर वाला जो पार्ट है केवल उसका एरिया आ जाएगा three pi R square, same temperature difference, same length, और ये दोनों बराबर बोल रखे हैं रेट ऑफ हीट ट्रांसफर दोनों के लिए। तो यहां से K1 by K2 की वैल्यू जो आ जाएगी वो अपनी आ जाएगी थ्री के बराबर, बाकी सारी वैल्यूज कैंसिल हो गई, तो K1 by K2 equals to three, तो K1 by K2 three. Third में नेक्स्ट क्वेश्चन फोर में, फोर में पीवी डायग्राम दे रखा है एक साइकिल का, तो पीटी डायग्राम बनाना है सेम साइकिल के लिए। तो देखिए यहां पे से स्टार्ट करते हैं एबी से, तो एबी जो है वो कांस्टेंट वॉल्यूम है, वॉल्यूम कांस्टेंट है, प्रेशर बढ़ा रहे हैं तो P प्रोपोर्शनल टू T हो जाएगा, PV equal to nRT केवल ले लो। तो अगर वॉल्यूम कांस्टेंट है तो pressure proportional to temperature, pressure double किया तो टेम्परेचर डबल हो जाएगा, स्ट्रेट लाइन होगा, पासेस फ्रॉम ओरिजिन। तो ये ग्राफ हो गया, सही है फर्स्ट में ए बी। फिर आगे बी टू सी क्या है, प्रेशर कांस्टेंट है और वॉल्यूम डबल कर दिया, प्रेशर इस बार कांस्टेंट है, वॉल्यूम डबल कर दिया तो टेम्परेचर और डबल हो जाएगा, तो टेम्परेचर डबल होना है लेकिन प्रेशर कांस्टेंट है, प्रेशर कांस्टेंट टेम्परेचर डबल, ये आगे बढ़ गया, ये सी पॉइंट आ गया। फिर C to D, pressure decrease हो रहा है, हाफ हो गया तो टेम्परेचर भी हाफ हो जाएगा क्योंकि वॉल्यूम कांस्टेंट है, प्रेशर हाफ तो टेम्परेचर हाफ, तो टेम्परेचर पहले के कंपैरिजन में हाफ हो गया इसका, और प्रेशर टेम्परेचर के बीच में लाइन स्ट्रेट लाइन, ये ऐसे आ जाएगा, ठीक। फिर लास्ट वाला part D to A, pressure constant है, प्रेशर कांस्टेंट टेम्परेचर वॉल्यूम कम हुआ तो टेम्परेचर कम होगा, ये दोनों इस तरह से मिल जाएंगे। तो ये हमारा पीटी ग्राफ हो जाएगा A D C A B C D cycle, clockwise cycle, तो A B C D clockwise cycle ये आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, सेक्शन बी, इसके अंदर चार मल्टीपल चॉइस पैराग्राफ्स है। तो पैराग्राफ फर्स्ट में आ, तीन नॉन कंडक्टिंग इनफाइनाइट प्लेट है और X Y plane Y Z plane में रखी हुई है और यूनिफॉर्म चार्ज डेंसिटी है इनका। तो तीन प्लेट कंसीडर कर लेते हैं, वाई जेड प्लेन में वर्टिकल कंसीडर कर लिया, एक्स एक्सिस इधर कंसीडर कर लेते हैं। अब ये बोल रखा है कि sigma one minus sigma surface charge density है एक्स इक्वल टू वन वाले की, तो इसको एक्स इक्वल टू वन ले लेते हैं और माइनस सिग्मा चार्ज डेंसिटी इसकी है वैल्यू। दूसरा जो है एक्स इक्वल टू टू पर है, इसका जो सरफेस चार्ज डेंसिटी है वो अननोन है, नहीं पता, सिग्मा डैश ले लेते हैं। थर्ड वाला जो है वो थ्री माइनस थ्री सिग्मा और एक्स इक्वल टू फोर पर है।
और माइनस थ्री सिग्मा, ये सिचुएशन गिवन है। तो हमें बताना है और x equals to four पे, और हाँ एक चीज और दे रखी है कि electric field x equals to one point five, one point five मतलब यहाँ पे, इसको ए पॉइंट कंसीडर कर लो। तो ए पॉइंट पर नेट इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो जीरो है, यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू जीरो आनी चाहिए, सही। तो ऑप्शंस में क्या क्या पूछा हुआ है, एक तो इसकी सरफेस चार्ज डेंसिटी कितनी है, फिर माइनस टू, माइनस टू मतलब इधर पॉइंट आ जाएगा, इसको बी बोल देते हैं, थ्री, थ्री यहां आ जाएगा, इसको सी बोल दो पॉइंट, सिक्स इधर आ जाएगा, इसको डी पॉइंट बोल दो। तो इन पॉइंट्स पर इलेक्ट्रिक फील्ड भी पूछा हुआ है, तो कैलकुलेट करते हैं। तो देखिए इस वाले पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है, नॉन कंडक्टिंग शीट है, इसकी वजह से नेगेटिव वाले की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड इसकी तरफ होगा, वो डायरेक्शन नेगेटिव है। मैग्नीट्यूड तो लिख दिया sigma by two epsilon naught, magnitude लिखा है, साइन हटा दिया, और डायरेक्शन वाइज नेगेटिव है तो इसलिए माइनस लगा दिया। Electric field magnitude and direction लिख रहा हूं अलग से। इसकी वजह से पॉजिटिव चार्ज ही मान लेते हैं, उधर की तरफ ही है, minus sigma dash by two epsilon naught. Negative charge है, नेगेटिव चार्ज की वजह से towards the charge electric field होगा, तो इस तरफ आ, इस तरफ आएगा, तो मैग्नीट्यूड तो हो गया ये, और डायरेक्शन हो गई पॉजिटिव ये, और ये नेट इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो बोल रखा है, जीरो, तो यहां से वैल्यू आ जाएगी टू सिग्मा, तो sigma dash equals to two sigma के बराबर। इसका मतलब इस पे चार्ज डेंसिटी पॉजिटिव चार्ज है और टू सिग्मा है, ये वैल्यू आ गई। अब ए पॉइंट पर तो आ गया, बी पॉइंट पर कैलकुलेट कर लेते हैं, ये ए पॉइंट था, बी पॉइंट पर, बी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड आ जाएगा, इस नेगेटिव वाले की वजह से टुवर्ड्स, तो पॉजिटिव लिख दूं sigma by two epsilon naught, क्योंकि पॉजिटिव डायरेक्शन में आएगा। पॉजिटिव वाले की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड दूर नेगेटिव डायरेक्शन में, तो minus two sigma by two epsilon naught. Negative वाले की वजह से टुवर्ड्स, तो plus three sigma by two epsilon naught, और ओवरऑल वैल्यू देखेंगे तो ये आ गया four minus two, two sigma by two epsilon naught, और पॉजिटिव डायरेक्शन में, ये भी बी पॉइंट पर। सी पॉइंट पर कैलकुलेट करें तो सी पॉइंट पर नेगेटिव की वजह से टुवर्ड्स द चार्ज, तो सी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड आ गया minus sigma by two epsilon naught, minus इसकी वजह से नहीं है, मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन लिख रहा हूं, डायरेक्शन उधर है, इसकी वजह से पॉजिटिव चार्ज है तो अवे आएगा, तो पॉजिटिव डायरेक्शन ही हो जाएगी वो away, two sigma by two epsilon naught. इसकी वजह से, सॉरी, इसकी वजह से सी पॉइंट पर नेगेटिव चार्ज है टुवर्ड्स द चार्ज, तो वो पॉजिटिव डायरेक्शन आ जाएगी, positive three sigma by two epsilon naught, तो एक सिग्मा कैंसिल हो गया, four sigma by two epsilon naught positive आ जाएगा। ऐसे डी पॉइंट पर कैलकुलेट करते हैं, डी पॉइंट ये रहा, नेगेटिव की वजह से टुवर्ड्स द चार्ज तो नेगेटिव ही हो गया वैल्यू वाइज, तो minus sigma by two epsilon naught electric field D point पे। इस पॉजिटिव की वजह से अवे, अवे पॉजिटिव डायरेक्शन हो गई तो plus two sigma by two epsilon naught.
नेगेटिव की वजह से टुवर्ड्स द चार्ज, वो नेगेटिव डायरेक्शन हो गई, इसलिए minus three sigma by two epsilon naught. तो ये वैल्यू आ जाएगी minus four plus two minus two sigma by two epsilon naught. तो अब जरा ऑप्शन देखते हैं, ये इलेक्ट्रिक फील्ड आया है, ये आया है, दोनों पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, और चार्ज डेंसिटी आ गई। फर्स्ट ऑप्शन से surface charge density on the second sheet is plus, ये सही है, फर्स्ट सही है। Second, electric field at x equals to minus two, minus two मतलब बी पॉइंट पे निकाल रहे थे, बी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड ये रहा, two sigma by two epsilon naught मतलब sigma by epsilon naught, positive direction, ये भी ठीक है। थर्ड पॉइंट पर sigma by epsilon naught, sigma by epsilon naught नहीं है, two sigma by epsilon naught है, तो थर्ड गलत हो गया। फोर्थ सिक्स पर minus sigma by epsilon naught, तो ये माइनस ही है, minus sigma by epsilon naught, ये सही है। तो फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ अपने करेक्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इस क्वेश्चन में एक कैपेसिटर है, कैपेसिटेंस सी नॉट दे रखा है, बैटरी we not से कनेक्टेड है, स्टेडी स्टेट अटेन कर रखा है, डायइलेक्ट्रिक स्लैब डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के का स्लोली इसके अंदर रख दिया। अब क्या इसके अकॉर्डिंग जो करंट, करेक्ट स्टेटमेंट है फाइनल स्टेडी स्टेट में वो पूछे हुए। तो देखें बैटरी कनेक्टेड है अभी, तो पोटेंशियल डिफरेंस तो कांस्टेंट बना रहेगा, V naught, V naught constant बना हुआ है, यहां पे स्लैब रख दी, पहले कैपेसिटेंस सी नॉट था, लेकिन अब मीडियम की वजह से कैपेसिटेंस हो जाएगा के टाइम्स, ये कैपेसिटेंस हो जाएगा इसका, सही। तो इस पे कैपेसिटर पे जो चार्ज आ जाएगा Q, Q equals to C V, C V, K times हो गया ये। अब यहां पे जो इंड्यूस चार्ज आता है इन सरफेस पे, ये पॉजिटिव प्लेट है, सामने नेगेटिव चार्ज आएगा, इधर की तरफ पॉजिटिव चार्ज इंड्यूस होगा, तो ये जो इंड्यूस चार्ज होता है इसकी वैल्यू क्यू डैश अगर लिखूं तो ये होता है Q one minus one by K, इतना इंड्यूस होगा। तो Q की वैल्यू है सी वी नॉट के अंदर भेज दो तो K, K by K one, तो इतना चार्ज इस पे इंड्यूस हो जाएगा। तो जरा ऑप्शन देखते हैं, एक बार पूछा क्या है। फर्स्ट में magnitude of induced charge on each surface of the slab, तो each surface on the slab C V naught K minus one सही है first. Electric force due to induced charge on any plate is zero, तो किसी भी प्लेट पे देखोगे तो जितना ये पॉजिटिव चार्ज फोर्स लगाएगा उतना ही नेगेटिव चार्ज फोर्स लगाएगा, क्योंकि शीट की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड डिस्टेंस पे डिपेंड नहीं करता। तो जितना इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड यहां पे आएगा उतना ही अपोजिट इसकी वजह से आएगा, तो इस स्लैब की वजह से <coughs> फोर्स जो रहेगा वो जीरो रहेगा इसमें।
ठीक है। Force of attraction between plates of capacitor is this one. Force of attraction लिखना है तो यहाँ पे केवल यही दिख रहा है, चार्ज की वजह से, इसकी वजह से तो आएगा नहीं, तो इस चार्ज की वजह से फोर्स ऑफ अट्रैक्शन हो जाएगा Q by two A epsilon naught. इस इंडिविजुअल चार्ज की वजह से electric field, electric field into charge, ये फोर्स हो जाएगा, और चार्ज की वैल्यू ये थी तो ये हो जाएगा force F equals to C naught square V naught square K square by two A epsilon naught, ये हो जाएगा। जबकि यहाँ पे क्या दे रखा है, के दे रखा है, डिवाइड बाय के, एक टर्म गायब है के का, इसलिए सॉरी ये एक टर्म के वाला गायब है, ये गलत है। Fourth, field due to induced charge in dielectric slab is, यहाँ पे इंड्यूस्ड चार्ज की वजह से कितना होगा, तो इसके अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड हो गया Q by two A epsilon naught K times, सही है। इलेक्ट्रिक फील्ड इतना हो गया मीडियम की वजह से। अब ये तो टोटल इलेक्ट्रिक फील्ड है, इस शीट की वजह से कितना आया, तो ये पार्ट हटा दो। ये क्यों हटा दिया, ये इस चार्ज की वजह से था, ये टोटल इलेक्ट्रिक फील्ड है, बाकी जो इलेक्ट्रिक फील्ड आया वो इंड्यूस इसकी वजह से आया। या सीधा ये लिख दो कि ये चार्ज है Q by two epsilon, Q by epsilon naught A, Q by epsilon naught A इनकी वजह से, तो बाई एप्सिलॉन not ए ये लिख सकते हैं, या यहां से भी निकाल सकते हो। तो ये वैल्यू आ जाएगी Q by two A epsilon naught, two नहीं है तो Q by A epsilon naught K, तो के माइनस वन या वन माइनस के लिख दो बाय के, और Q की वैल्यू थी C naught V naught K, K cancel कर दोगे तो one minus K by A epsilon naught, या के माइनस वन लिख दो, तो यही वैल्यू है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू आएगी। तो देखते हैं K minus one C naught V naught epsilon naught A, ये आ जाएगा इसका इलेक्ट्रिक फील्ड। तो ये फोर्थ ऑप्शन भी करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री। थ्री में इंडक्टिव रिएक्टेंस एक्सएल की हंड्रेड दे रखी है वैल्यू, कैपेसिटिव रिएक्टेंस की वैल्यू दे रखी है हंड्रेड, रेजिस्टेंस की वैल्यू दे रखी है हंड्रेड ओम, और सीरीज में कनेक्ट कर रखा है एक हंड्रेड साइन फिफ्टी टी वोल्ट के एक सोर्स के साथ। तो कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट होगा, तो मैक्सिमम वोल्टेज अक्रॉस कैपेसिटर। तो देखिए इसमें करंट जो फ्लो होगा उसकी वैल्यू हो जाएगी वी नॉट बाय करंट की peak value V naught by Z के बराबर सीरीज एलसीआर सर्किट में। अब Z की वैल्यू यहां पे देखोगे तो ये रेजोनेंस कंडीशन है, एक्सएल और एक्ससी बराबर है, तो Z की वैल्यू अगर हम इस तरह से भी लिखते हैं कि रूट एक्सएल माइनस एक्ससी का whole square plus R square, तो ये आपस में कैंसिल हो गए, आर ही रह जाएगा, तो वी नॉट हंड्रेड है पीक वैल्यू वोल्टेज की, divide by R रह जाएगा 100। तो करंट की पीक वैल्यू 1 एम्पियर है। करंट इसलिए निकाला ताकि इंडिविजुअल में हम वोल्टेज निकाल सके। तो इसके अक्रॉस वोल्टेज कितना आएगा इंडक्टर के अक्रॉस मैक्सिमम, तो इंडक्टर के अक्रॉस मैक्सिमम वोल्टेज बोल सकते हैं इसमें करंट इंटू इसका रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस का मतलब एक्सएल से है यहाँ पे, तो करंट की वैल्यू 1, एक्सएल की वैल्यू 100, तो ये 100 पीक वोल्टेज आ जाएगा। सिमिलरली कैपेसिटर में पीक वोल्टेज निकाले तो वही आई नॉट एक्सी, एक्सी की वैल्यू भी 100 है तो ये भी 100 वोल्ट पीक वोल्टेज। टोटल मिला के वोल्टेज जो है वो 100 है ही। और क्या क्या पूछा हुआ है इसमें, तो first part maximum voltage across capacitor 100, the net impedance of the circuit is 100, net impedance भी 100 था, मैक्सिमम वोल्टेज अक्रॉस इंडक्टर वो भी 100 है, the maximum voltage across the series is, अब पूरा मैक्सिमम वोल्टेज ये दे ही रखा है क्वेश्चन में, यही तो है मैक्सिमम वोल्टेज पूरे में, तो ये भी 100 है। तो चार ऑप्शन करेक्ट है इसमें। नेक्स्ट में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 4। 4 में दो स्ट्रिंग जो है यूनिफॉर्म रोड से कनेक्टेड है और स्ट्रिंग बी को कट कर दिया यहां से, तो कट करने के जस्ट बाद पूछा हुआ है क्या सिचुएशन होगी। तो देखें कट करने के जस्ट बाद इस स्ट्रिंग पे फोर्सेस कौन कौन से हैं, एक तो एमजी सेंटर पे और इस वाले पॉइंट पे टेंशन फोर्स, ये दोनों फोर्स रह जाएंगे, यह वाला फोर्स हट गया, ये फोर्सेस है। अब इसमें पूछा हुआ है initial acceleration of A is vertical, तो देखें ए अगर स्ट्रिंग के अंदर टेंशन फोर्स है, टेंशन फोर्स है तो ए का मोशन अपवर्ड नहीं हो सकता, क्योंकि अपवर्ड मोशन का मतलब टेंशन हट गया, तो ये वाला तो टाइट रहेगा, स्ट्रिंग स्ट्रिंग टाइट रहेगा, इसका मतलब ए का एक्सेलरेशन वर्टिकल में तो कुछ नहीं होगा, वर्टिकल एक्सेलरेशन इसका जीरो है, ए का वर्टिकल एक्सेलरेशन हो ही नहीं सकता, सही। तो फिर पॉसिबल क्या हो सकता है कि ए का एक्सेलरेशन किधर हो, हॉरिजॉन्टल, या एक्सेलरेशन होगा क्यों, तो उसके लिए ये देखें इस पूरे सिस्टम पे acceleration of centre of mass बोल सकते हैं total force by total mass. तो जिधर नेट फोर्स लग रहा है, नेट फोर्स वर्टिकल में ही है जो भी फोर्सेस है, तो इसलिए एक्सेलरेशन जो आएगा सेंटर ऑफ मास का वो वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में आ रहा होगा, डायरेक्शन ये हो गई, एक्सेलरेशन की डायरेक्शन डाउनवर्ड, रोटेट करेगा रॉड, ये एंड फ्री हो गया तो ऐसे रोटेट करेगा, रोटेशन की वजह से इस वाले पॉइंट का एक्सेलरेशन ट्रांसलेशन की वजह से आगे आता, रोटेशन की वजह से इसके परपेंडिकुलर आएगा, तो यहाँ पे एक पार्ट तो चलो ठीक है कैंसिल हो गया, लेकिन हॉरिजॉन्टल पार्ट जो है वो रह जाएगा, इसलिए हॉरिजॉन्टल एक्सेलरेशन का एक कंपोनेंट बच जाएगा इसके बाद। तो इसका ए का जो एक्सेलरेशन है वो हॉरिजॉन्टल है और initial acceleration of centre of mass of rod वो वर्टिकल है। तो सेकंड और थर्ड हो जाएगा, फोर्थ गलत है, फर्स्ट और फोर्थ गलत है। नेक्स्ट पे चलते हैं, पैराग्राफ दे रखा है, एक हाई टेंशन वायर is at a high potential with respect to the wire which is uh, well grounded called earth wire. You must have seen such wires stretched parallel to the roads. There is a high tension wire between two points A and B 1 kilometer apart. The distance between high tension wire and earth wire is 1 meter. The resistance of high tension is 1 ohm per meter और अर्थ का भी यही है। This wire is at a potential of 11 kV. 11 kV वाली लाइन बोल रखी है और with respect to the earth wire it is a carrying 1 ampere current which return back to the uh, generator by through the earth wire. The wire is quite a thick wire. Uh, there is a, a signboard at a pole over which uh, this uh, wire is stretched reading danger 11 kV volt. तो इसमें डिटेल ही बता रखी है, क्रिटिकल करंट ये बता रखा है। अब आगे देखते हैं, डिटेल ये थी कि यहाँ पे वन किलोमीटर वायर की लेंथ है दो पॉइंट्स के बीच में, 11 केवी वोल्टेज है और वायर का इतना रेजिस्टेंस पर यूनिट लेंथ है, दो पॉइंट के बीच में वन किलोमीटर डिस्टेंस। अब क्वेश्चन देखते हैं पहला, इसमें बोल रखा है कि एक बर्ड कंसीडर करना है जिसका रेजिस्टेंस है 10 ओम। ठीक है, बर्ड कंसीडर करते हैं जिसका रेजिस्टेंस है 10 ओम और ये जो है हाई टेंशन वायर पे बैठा हुआ है, वायर पे बैठा हुआ है बर्ड और इसका रेजिस्टेंस है 10 ओम। सही, तो पोटेंशियल डिफरेंस बताना है इसके फीट के बीच में और करंट कितना अप्रोक्सीमेटली फ्लो होगा इसके अंदर। तो यहाँ पे क्या है कि ये 11 केवी वाली लाइन है जिसके अंदर करंट भी बता रखा है अपन को कि करंट इसके अंदर 1 एम्पियर फ्लो हो रहा है 11 केवी वाली लाइन में, तो 1 एम्पियर करंट फ्लो हो रहा है और इसमें इसका भी कुछ रेजिस्टेंस है, इनके पांव के बीच में जो गैप है वो 10 सेंटीमीटर का है और रेजिस्टेंस इस वायर का बोल रखा था 1 ओम पर मीटर, 1 ओम पर मीटर। तो इसका मतलब इस वायर का रेजिस्टेंस अलग बना देता हूं, तो 10 सेंटीमीटर वन टेंथ हो गया, तो ये हो गया 0.1 ओम। बर्ड का खुद का रेजिस्टेंस है 10 ओम, यहां पे मेन वायर में करंट फ्लो हो रहा है 1 एम्पियर। तो ये पूछा हुआ है कि पोटेंशियल डिफरेंस और करंट कितना फ्लो होगा इसमें से। तो देखिए करंट के लिए क्या कर सकते हैं कि ये करंट दोनों में डिवाइड हो रहा है 1 एम्पियर, तो 1 एम्पियर करंट डिवाइड हुआ तो इसमें करंट कितना जाएगा, तो करंट रेजिस्टेंस के इनवर्स रेशियो में डिवाइड होगा। ये पहले पोटेंशियल डिफरेंस निकाल लो, तो potential difference I into equivalent resistance, और इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस दोनों पैरेलल में है, R1 R2 by R1 plus R2 किया जाएगा। तो वोल्टेज की वैल्यू हो गई ऊपर वन और नीचे लगभग टेन है, तो 0.1 वोल्ट के आसपास इनके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस है इसके पांव के बीच में। तो पोटेंशियल डिफरेंस तो 0.1 वोल्ट आ गया। करंट कितना फ्लो होगा, तो 0.1 वोल्ट पोटेंशियल डिफरेंस है पूरे में, तो यहां पे भी है। करंट की वैल्यू हो जाएगी इसमें I equals to V by R, तो करंट की वैल्यू हो गई 0.01 एम्पियर। इतना करंट इसके पांव के बीच में से, इसके अंदर से फ्लो होगा बर्ड के अंदर। अब ये करंट वैल्यू आ गई इसकी दोनों। नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं सिक्स में। सिक्स में क्रिटिकल करंट बर्ड के लिए 0.1 बोल दिया। अभी पिछले वाले पार्ट में 0.01 था, वो इससे कम था तो सेफ था वो। और पावर 11 केवी है, ट्रांसमिशन लाइन सेम है, और बर्ड को शॉक नहीं लगे, डिस्टेंस वही है 10 सेंटीमीटर, तो उसके लिए पावर कितनी सप्लाई होगी ट्रांसमिशन लाइन में, पावर बतानी है कितनी फ्लो होगी। तो इस बार बोल रखा है कि बर्ड के अंदर क्रिटिकल करंट इतना फ्लो हो सकता है। तो हम ये कर रहे हैं कि इतना करंट एक बार क्रिटिकल करंट फ्लो करवा के देखते हैं, उसके करस्पॉन्डिंग ट्रांसमिशन लाइन में कितना करंट फ्लो होगा और करंट और वोल्टेज से पावर निकालेंगे। तो बर्ड, उसका खुद का रेजिस्टेंस 10 ओम और यहां पे ये रेजिस्टेंस है 0.1 ओम। बर्ड के अंदर से करंट जो जा रहा है वो 0.1 कंसीडर कर लिया। तो यहाँ पे मेन ट्रांसमिशन लाइन में कितना करंट जा रहा होगा वो कैलकुलेट करना है। तो करंट यहां से कैलकुलेट करते हुए इस करंट से पोटेंशियल डिफरेंस निकाल लेते हैं इसके अक्रॉस। तो इसके across potential difference I R, I R की वैल्यू हो गई 1 वोल्ट। तो बर्ड के across potential difference 1 volt, वही 1 वोल्ट इसके अक्रॉस, पूरे में भी 1 वोल्ट, पूरे का रेजिस्टेंस पैरेलल में है तो करंट I की वैल्यू लिख सकता हूं V by are, पूरे में पोटेंशियल डिफरेंस 1 और पूरे का resistance R one R two by R one plus R two, R one R two by R one plus R two. तो करंट की वैल्यू आ गई यहां से 10.1 एम्पियर। तो मेन ट्रांसमिशन लाइन में इतना करंट फ्लो हो रहा है। अब करंट इतना है तो ट्रांसमिशन लाइन की पावर क्या बोल सकता है, I into V. Transmission line की पावर I into we ही बोलना है, I square R V square by R नहीं बोलना है, आई इंटू we रहेगा, क्योंकि ये करंट फ्लो होगा और ये पोटेंशियल वहां पे जनरेट किया हुआ था अर्थ वायर और हाई टेंशन के बीच में। तो करंट की वैल्यू 10.1, वोल्टेज ट्रांसमिशन लाइन की बात कर रहे हैं तो ट्रांसमिशन लाइन 11 केवी की है, तो 11 केवी, तो पावर यहां से आ जाएगा 11, तो कितना आ जाएगा ये, ये वैल्यू आ गई 111.1 किलो वोल्ट। इतना ट्रांसमिशन लाइन के अंदर मैक्सिमम पावर फ्लो हो सकता है, बर्ड सेफ रहेगा। तो इसमें पूछा हुआ है कि कौन कौन से में शॉक नहीं लगेगा, तो इससे कम वाली वैल्यूज ये भी है, ये भी है और ये भी है। ये ज्यादा हो गई तो इसमें शॉक लगेगा, तो फर्स्ट सेकंड और थर्ड हो जाएगा इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन में an experiment setup of verification of photoelectric effect is shown in the diagram. The voltage across the electrode is measured with the help of ideal voltmeter and which can be varies by moving a jockey J on a potentiometer wire. The battery used to poten-, uh, used in potentiometer circuit is 20 volt और internal resistance is 2 ohm. Resistance of 100 ohm long potentiometer wire is 8 ohm. ये 8 ohm का है, 100 मीटर। यहाँ पे डायग्राम में पूरी डिटेल बता रखी है।
तो इसके अकॉर्डिंग पूछा क्या है, तो फर्स्ट, अच्छा अभी और है, तो इसमें बोल रखा है कि the photo elect photo current is measure with the help of ideal ammeter, two plates of potassium oxide of area 50 centimeter, separation 0.5, use vacuum tube. तो ये डिटेल दे रखा है उसी पूरे सेटअप का। तो अब पहले ऑप्शन पे आते हैं, इसमें दे रखा है कि number of electrons appeared on the surface of cathode plate and voltmeter reading when the jockey is connected at the end of P of the potentiometer wire, और रीडिंग जो है, सॉरी रेडिएशन जो है वो किसी तरह का नहीं आ रहा। तो देखें इसमें बोल रखा है कि किसी तरह का रेडिएशन तो इंसिडेंट नहीं हो रहा। <coughs> अगर रेडिएशन इंसिडेंट नहीं हो रहा तो फोटो इलेक्ट्रॉन जनरेट नहीं होंगे, करंट नहीं फ्लो होगा। तो यहां पे कोई करंट नहीं फ्लो हो रहा तो ये करंट की वैल्यू तो जीरो है, ये करंट की वैल्यू जीरो है। फिर दूसरा यहां पे वोल्टमीटर की रीडिंग वही आएगी जो इसके अक्रॉस है। तो शुरुआत में इसको कनेक्ट किया हुआ कहां पे, पी पे बोल रखा है, पी पे कनेक्ट किया हुआ था, <coughs> पी पे कनेक्ट किया हुआ है, यहीं पे कनेक्ट किया हुआ है। इसका मतलब जो इस वायर के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस है वही वोल्टमीटर की रीडिंग आएगी। तो वायर के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस निकाल लेते हैं। तो 20 वोल्ट करंट यहीं से जा रहा है, ऊपर करंट बिल्कुल नहीं गया, तो केवल इस सर्किट को, प्राइमरी सर्किट को सॉल्व करते हुए केवल पोटेंशियल डिफरेंस निकाल रहे हैं। तो टोटल करंट सर्किट में फ्लो हुआ वोल्टेज बाय रेजिस्टेंस, यहां से करंट निकाल लिया, करंट इंटू इसका रेजिस्टेंस, इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस, और ये पोटेंशियल डिफरेंस यहां पे रीड करेगा। तो ये वैल्यू आ जाएगी ट्वेंटी बाई टेन, कैंसिल हो गया, सिक्सटीन वोल्ट, ये वोल्ट मीटर की रीडिंग। फिर दूसरा पूछा हुआ है कि इस प्लेट पे चार्ज कितना अपेयर होगा, कितने इलेक्ट्रॉन्स आएंगे, वो पूछा हुआ है। तो इस प्लेट्स पे फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट से इलेक्ट्रॉन नहीं आ रहे, लेकिन ये एज अ कैपेसिटर वर्क करेगा, जिसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस ये है। तो कैपेसिटर के प्लेट पे चार्ज कितना होगा, तो कैपेसिटर की प्लेट पे चार्ज लिख सकते हैं Q equals to C V, और कैपेसिटेंस हो जाएगा epsilon naught A by D into V, V यही पोटेंशियल डिफरेंस है। तो चार्ज की वैल्यू आ जाएगी eight point eight five into ten power minus twelve. Charge को एन ई लिख देते हैं और एन की वैल्यू कैलकुलेट करते हैं डिवाइड बाई ई करके, तो ये आ जाएगा नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने थे। एप्सिलॉन not a, area दे रखा है उसका 50 सेंटीमीटर स्क्वायर, तो 50 into ten power minus four, voltage 16 आया था, प्लेट्स के बीच में सेपरेशन point five into ten power minus three, E की value one point six into ten power minus nineteen, ठीक है, ये वैल्यूज आ गई। तो यहाँ पे पॉइंट किसका आके टेन पावर माइनस फोर से माइनस फोर कैंसिल कर दो और ये फाइव बचेगा, उससे ये टेन रह जाएगा। वन पॉइंट सिक्स से इसको कैंसिल कर दो, टेन ये आ जाएगा, तो ये रह जाएगा eight point eight five into ten power, ये 19 था, minus plus 19 plus 20 plus 21, minus 12 में से प्लस 21 हटा दिया तो प्लस का 9 रह जाएगा। तो इतने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इस प्लेट पे अपेयर होंगे। तो ऑप्शन चेक करते हैं। तो इसमें बोल रखा था कि पोटेंशियल कितना अपेयर होगा, तो वो तो 16 वोल्ट, और कितने इलेक्ट्रॉन्स आएंगे तो 8.85 into ten power minus nine, third और फोर्थ करेक्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट 8 पे, 8 में बोल रखा है कि लाइट फॉल हो रही है एनोड प्लेट पे, एमीटर की रीडिंग जो है वो जीरो आ रही है टिल जॉकी को जब तक हम मूव नहीं करवाते थे P और Q के मिड पॉइंट तक, मिड पॉइंट तक जब तक मूव नहीं करवा रहे तब तक करंट की वैल्यू जीरो है। करंट की वैल्यू जीरो आने का रीजन ये है कि वहां पे जो पोटेंशियल डिफरेंस लगा रखा था वो स्टॉपिंग पोटेंशियल से ज्यादा या उसके बराबर तक आ गया मिड पॉइंट तक, इसलिए करंट नहीं फ्लो हुआ। तो ये इसमें काइनेटिक एनर्जी जो एमिटेड इलेक्ट्रॉन्स है उसकी बतानी है क्या हो सकती है। तो देखें मिड पॉइंट पर कनेक्ट कर दिया इसको, मिड पॉइंट पर कनेक्ट करने का मतलब इसके अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस है, करंट तो जा नहीं रहा, सेम पोटेंशियल डिफरेंस इसके अक्रॉस रहेगा, करंट जीरो बोल रखा है जब तक मिड पॉइंट तक नहीं आ जाए। तो मिड पॉइंट के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कितना आ जाएगा, टोटल के अक्रॉस अभी कैलकुलेट किया था 16 था, तो मिड पॉइंट के अक्रॉस कितना आ जाएगा 18 वोल्ट। तो 18 वोल्ट पोटेंशियल डिफरेंस तक यहां पे करंट नहीं फ्लो हुआ, तो इसका मतलब stopping potential E V naught equals to maximum kinetic energy electrons की जो यहां से एमिट होंगे। तो यहां से maximum kinetic energy photo electrons की आ गई 8 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो 8 electron volt maximum kinetic energy के इलेक्ट्रॉन्स यहां से निकल रहे थे, लेकिन वो क्या कि दूसरी प्लेट पे आते आते रुक गए स्टॉपिंग पोटेंशियल तक या उससे ज्यादा रखा तो। तो ऑप्शन देखते हैं, इसमें बोल रखा है तो काइनेटिक एनर्जी, तो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी नहीं पूछी है, काइनेटिक एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पूछी है, तो 8 या 8 से कम वाले हो जाएंगे, तो सेकंड और थर्ड हो जाएगा इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन पे सेक्शन सी क्वेश्चन नंबर 1, इसमें एक ट्रांसपेरेंट सिलेंडर है जिसका राइट हाफ जो है वो पॉलिश किया हुआ है एज अ मिरर, और पैरेलैक्स लाइट रे इंसिडेंट हो रही है from left side parallel to principal axis, और एग्जिट भी जो कर रही है वो पैरेलल ही कर रही है और इंसिडेंट रे के जैसा शो किया हुआ डायग्राम में। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मटेरियल का बताना है, टेन एन की वैल्यू बतानी है, एन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। तो देखिए चाहे सिलेंड्रिकल दे रखा हो, बिल्कुल कैलकुलेशन बिल्कुल स्फेरिकल जैसी रहेगी इसके अंदर, सिलेंड्रिकल के अंदर, क्योंकि जो डायमेंशन जिसमें दे रखा है इधर की ओर इंसिडेंट हो रही है, तो इस वाले पार्ट के लिए तो सेम स्फेरिकल वाले कॉन्सेप्ट लगेंगे। जो दूसरी डायमेंशन में रेडियस बिल्कुल नहीं है तो उसमें एक तरह से नॉर्मल प्लेन सरफेस के जैसे कॉन्सेप्ट लगा सकते हैं, लेकिन उतना कुछ नहीं है, सिंपल सा ये एक तरह से स्फेरिकल सरफेस वाले कॉन्सेप्ट इसमें लगा रहे हैं। तो पैरेलल रेज आई, रिफ्लेक्ट होके वापस तभी जाएगी जब यहां पे जाके इससे रेज जो है वो कन्वर्ज हो रही हो, पैरेलल रेज। यहां पे कन्वर्ज होने का मतलब डायमीटर के बराबर डिस्टेंस पे जाके इमेज बन रही है। ऑब्जेक्ट रखा हुआ है इनफाइनाइट पे, तो कर्व्ड सरफेस से रिफ्लेक्शन का फॉर्मूला लगा दिया म्यू टू by V, two R पे इमेज बन रही है और साइन कन्वेंशन वाइज वो पॉजिटिव डायरेक्शन में है, minus mu one by U, object infinite पे था, mu two minus mu one N minus one by R, radius of curvature भी इसका पॉजिटिव साइड में आर। तो यहां से ये वैल्यू आ गई n equals to two n minus two या फिर n equals to two. तो n की वैल्यू टू आ गई, टेन एन पूछा हुआ है तो ट्वेंटी हो गई इसकी वैल्यू। नेक्स्ट क्वेश्चन में एक शेल मास फोर के जी का दे रखा है, वो मूव कर रहा है वेलोसिटी टेन मीटर पर सेकंड से, अपवर्ड एक्सप्लोड कर गया तीन पार्ट पार्ट में, हाइट फिफ्टी मीटर पे ग्राउंड से। तो तीन सेकंड के बाद एक पार्ट के लिए बता रखा है टू के जी का मास है वो ग्राउंड पे पहुंच गया, दूसरा वन के जी का फोर्टी मीटर हाइट पे है, तो तीसरा पार्ट कहां पे होगा वो बताना। ये तीसरा पार्ट टेन एक्स पे है तो एक्स की वैल्यू कितनी है वो बतानी है। तो देखिए यहाँ पे जो मास फिफ्टी मीटर हाइट पे था वो एक्सप्लोड हुआ है, तो उसका सेंटर ऑफ मास तो अभी भी मोशन अंडर ग्रेविटी है, वो ग्रेविटी की वजह से जितना जाता था उतना ही जाएगा। तो तीन सेकंड के बाद पूछा हुआ है, तो तीन सेकंड के बाद पहले सेंटर ऑफ मास की पोजीशन निकाल लो। तो फिफ्टी इनिशियल पोजीशन, बाद में अप्लाई कर दिया S equal to U T plus half A T square, acceleration G ten लेना है, टी स्क्वायर, टी की वैल्यू थ्री सेकंड थी। तो ये सेंटर ऑफ मास की पोजीशन आ गई कि सेंटर ऑफ मास तीन सेकंड के बाद इस पोजीशन पे होगा। और सेंटर ऑफ मास वैसे कैसे कैलकुलेट करेंगे, एम वन एक्स वन जो ग्राउंड पे पहुंच गया, M two X two forty metre height पे, प्लस एम थ्री बाकी जो मास बच गया वन के जी बच गया, फोर के जी टोटल था, और उसकी height H divide by M one plus M two plus M three four. यहां से देखते हैं वैल्यू, तो fifty plus thirty ninety by two forty five into four और माइनस फोर्टी, ये एच की वैल्यू आ जाएगी। तो ये वैल्यूज तो आ गई थी plus five thirty five into four one forty hundred आ गई थी ये वैल्यू। तो एच की वैल्यू है हंड्रेड यहाँ पे। तो जो थर्ड वाला पार्ट है वो हंड्रेड मीटर हाइट पे ग्राउंड से, और टेन एक्स बोल रखा है उसको, तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, टेन हो जाएगी यहाँ पे। फिर क्वेश्चन नंबर थर्ड, थर्ड में एक steel wire cross sectional area दे रखा है, दो फिक्स सपोर्ट के बीच में है, वायर जस्ट टाइट है ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस पे, टेंशन लगभग जीरो कंसीडर कर लो। तो टेंशन जीरो डिग्री सेल्सियस पे कितना होगा उसके अंदर वो बताना है। डिटेल्स दे रखी है, अल्फा दे रखा है, यंग्स मॉडुलस दे रखा है। तो देखिए वायर जो है उसमें टेम्परेचर डिक्रीज होने की वजह से लेंथ में चेंज आएगा, तो delta L by L equals to alpha delta T.
ये बोलते delta L equals to L alpha delta T होता है, टेम्परेचर की वजह से इतना लेंथ में डिक्रीमेंट होगा, लेकिन दोनों तरफ टेंशन फोर्स उसको खींच के वापस ओरिजिनल लेंथ पे लाएगा। तो उसकी वजह से बोल सकते हैं कि stress by strain equals to Young's modulus, या फिर strain delta L by L equals to stress, stress हो गया tension by area upon Young's modulus, ये हो जाएगा, जिसको हम थर्मल स्ट्रेस भी बोल रहे होते हैं, टी बाई ए को। तो टी की वैल्यू आ जाएगी A Y alpha delta T, A की वैल्यू 0.5 और वाई की वैल्यू 2, अल्फा की वैल्यू 1.2, टेम्परेचर 20, पावर अभी लिख देते हैं टेन एस पावर, एरिया में टेन एस पावर माइनस सिक्स और यंग्स मॉडुलस में प्लस इलेवन, अल्फा के अंदर माइनस फाइव, टेम्परेचर में पूरा 20 लिख दिया है। तो ये वैल्यू आ गई 1, ये हो गया, और 24, ये 24 ये आ गया, और इधर पूरी पावर कैंसिल भी हो गई थी, तो 24 यहाँ पे टेंशन फोर्स इसके अंदर आ जाएगा न्यूटन में। क्वेश्चन नंबर 4, तो देखिए क्वेश्चन नंबर 4 में एक कोन को होल्ड किया हुआ है फिंगर्स से और मास दे रखा है 2 K G, coefficient of static friction दे रखा है 1, तो मिनिमम नॉर्मल कितना चाहिए इसको होल्ड करने के लिए वो पूछा हुआ है इसमें। तो देखें यहां पर इस कोन पे जो फोर्सेस लग रहे हैं वो देखते हैं। तो फोर्सेस कौन कौन से लगेंगे, इधर वाले फिंगर से नॉर्मल लगेगा, हॉरिजॉन्टल में फोर्सेस बैलेंस होनी चाहिए इसलिए दोनों को बराबर बोल सकते हैं। डाउनवर्ड लगेगा mg और इस तरफ से फ्रिक्शन लगेगा, और जस्ट मिनिमम पूछा हुआ है तो लिमिटिंग फ्रिक्शन या स्टैटिक मैक्सिमम बोल दो, mu N. Same mu N इधर वाली सरफेस से भी म्यू एन लग रहा था, ये हो गया। अब इसमें कंसीडर कर लेते हैं कि वर्टिकल से एंगल ये थीटा है, वर्टिकल से थीटा एंगल है, थीटा एक बार कैलकुलेट कर लेते हैं कि वर्टिकल से ये एंगल थीटा कितना है। तो ये है 3, ये है 4, 3 4, तो ये आ जाएगा 53, ये 37 है, तो ये 37 डिग्री एंगल है। तो फोर्सेस लिख देते हैं, बैलेंस करते हैं फोर्सेस। तो इसमें वर्टिकल में फोर्स आ जाएगा mu N cos theta double, downward force आ जाएगा नॉर्मल का कंपोनेंट, अगर इसका वर्टिकल कंपोनेंट कॉस आ रहा है तो इसका साइन आएगा। एंगल देख लो चाहो तो कि ये एंगल अगर वर्टिकल से ये एंगल थीटा है तो ये 90 माइनस थीटा आएगा नॉर्मल का, तो ये आ जाएगा एन साइन थीटा, दोनों तरफ से लग रहा था डबल और एक mg लग रहा है, ये आपस में बैलेंस हो रहे हैं। तो नॉर्मल की वैल्यू हो जाएगी यहां से mg divide by two mu, two दोनों से ले लो, mu cos theta minus sine theta. ये m की वैल्यू 2 दे रखी है, g की वैल्यू 10 डिवाइड बाय 2, म्यू की वैल्यू 1, cos 37 हो जाएगा 4 by five minus sine 37 three by five, two cancel, ये हो गया 1 बाई फाइव, फिफ्टी ये आ जाएगा। तो 50 न्यूटन का फोर्स रिक्वायर्ड है फिंगर से जो इसको बैलेंस कर पाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक सर्कुलर आर्क दे रखा है एक्स वाई प्लेन में जो रोटेट कर रहा है वाई एक्सिस के अबाउट, मतलब इसी तरह से इसी प्लेन में रोटेट कर रहा है ये। एंगुलर वेलोसिटी है पाई बाय सिक्स। तो कितने टाइम के लिए इसमें इंड्यूस्ड ईएमएफ होगा लूप के अंदर? तो अभी मैग्नेटिक फील्ड के बाहर है, कोई लूप के अंदर इंड्यूस्ड ईएमएफ नहीं आएगा। इस वाली सिचुएशन पे आएगा तब से इंड्यूस होना स्टार्ट होगा, जब से फ्लक्स चेंज होना स्टार्ट होगा। आगे गया, फ्लक्स में चेंज हुआ, आगे जाएगा और फ्लक्स में चेंज होता जाएगा, और जब ये बिल्कुल इस तरह से आ जाएगा तब यहां पे मैक्सिमम फ्लक्स इसके अंदर से पास होगा। लेकिन थोड़े से ही टाइम, मतलब टाइम नहीं लगेगा, और अगले इंस्टेंट पे फिर से फ्लक्स इसमें से कम होने लग जाएगा, फ्लक्स कम होना स्टार्ट कर जाएगा, और जब तक ये इस तरह से बाहर नहीं आ जाएगा तब तक फ्लक्स कम होता जाएगा। तो इस वाली सिचुएशन से इस वाली सिचुएशन तक फ्लक्स में चेंज होगा। इसका मतलब कितना रोटेट हो गया, एक सरफेस को देखेंगे तो 180 डिग्री रोटेट हो गया, तो 180 डिग्री का रोटेशन है। तो 180 डिग्री के रोटेशन में टाइम कितना लगेगा, तो थीटा पाई बाई ओमेगा, ये टाइम लगेगा। ओमेगा की वैल्यू है पाई बाई सिक्स, तो ये सिक्स सेकेंड के लिए इसमें इंड्यूस्ड ईएमएफ होगा। Next question, question number six, YDSC में डिस्टेंस स्लिट्स के बीच में दे रखी है, डिस्टेंस स्क्रीन के साथ दे रखी है, वेवलेंथ गिवन है और आई नॉट इंटेंसिटी है सेंट्रल मैक्सिमा पे, तो मिनिमम डिस्टेंस बतानी है जहां पे intensity I naught by two होगी। तो YDSC में कुछ भी आई इंटेंसिटी हम बोल सकते हैं I naught maximum intensity cos square delta phi by two के बराबर, सही। अब आई नॉट की वैल्यू बोल, आई की वैल्यू बोल रखी है I naught by two, I naught cancel हो गया, हाफ कॉस स्क्वायर है वन बाई रूट टू आ जाएगा, प्लस माइनस वैसे तो, equals to cos delta phi by two. अब वन बाई टू होता है forty five degree pi by four पे, तो पाई बाई फोर मिनिमम पूछा है इसलिए पाई बाई फोर ले रहे हैं, डेल्टा फाइव बाई टू, इसका मतलब फाइव डेल्टा फाइव की वैल्यू पाथ डिफरेंस की वैल्यू आ जानी चाहिए पाई बाई टू। लेकिन पाथ डिफरेंस नहीं, डिस्टेंस पूछी हुई है, तो पाथ डिफरेंस और फेज डिफरेंस में रिलेशन है two pi by lambda into delta x, pi cancel हो गया, इसका मतलब डेल्टा एक्स की वैल्यू आ गई, डेल्टा एक्स की वैल्यू लैम्डा बाई फोर, और डेल्टा एक्स इसमें वाईडीएससी में होता है Y small D by capital D, कम ही डिस्टेंस कंसीडर कर रहे हैं सेंटर से, लैम्डा बाई फोर, तो वाई की वैल्यू आ जाएगी lambda capital D by four times small D. Lambda है सिक्स थाउजेंड एंगस्ट्रॉम, डी की वैल्यू है one twenty centimetre minus two, four, D की वैल्यू है zero point two five centimetre minus two, centimetre cancel हो गया, फोर और ये पूरा कैंसिल हो गया पॉइंट फाइव, तो ये आ गया seventy two into ten power minus six metre. तो माइक्रोमीटर में क्या बोल सकते हैं सेवेंटी टू, तो माइक्रोमीटर में सेवेंटी टू सेंटर से डिस्टेंस होगी जहां पे intensity I naught by two होगी फर्स्ट टाइम। तो इसी के साथ पेपर डिस्कशन खत्म होता है अपना। Thank you.